Good morning, good morning Gargians, कैसे हो? क्या हाल चाल है? क्या हाल चाल है मेरे गार्गियंस का? ब्रेक मिल गया, छोटा सा ब्रेक भी मिल गया। अभी ऑल बिल्कुल बिल्कुल तैयार? यस बच्चों, यस बच्चों बता दो, बोलो बोलो बोलो। मैं दिख रही हूँ क्या तुम्हें? लाइव आ गए हम? हाँ लाइव आ गए हैं, दिख रहा है दिख रहा है दिख रहा है दिख रहा है। <laughs> यस बच्चों चलो ठीक है। तो लेट इसलिए शुरू करा क्योंकि आपका एक सेशन थोड़ा सा you know ख़त्म हुआ था, तो फिर मैंने सोचा कि भाई थोड़ा टाइम तो देना पड़ेगा, नहीं तो ये तो हो जाएंगे एग्जॉस्ट, बैठ नहीं पाएंगे। ठीक है, तो थोड़ा सा हमें बीच में ब्रेक चाहिए, थोड़ा रिफ्रेश होने के लिए, थोड़ा दिमाग को सेंटर में लाने के लिए। यस बच्चों चलो अब शुरू करते हैं। अब हम यहाँ आ गए हैं तो एक ब्यूटीफुल से कोट के साथ मैं यहाँ आ गई हूँ, make each day your masterpiece. ठीक है, मास्टरपीस कैसे बनाएंगे? मेहनत करके बनाएंगे। ठीक है <laughs> मेहनत करके बनाएंगे, मेहनत करेंगे, रोज़ मेहनत करेंगे, अपने आप को रोज़ इतना पॉजिटिव रखेंगे कि कुछ भी नेगेटिव चीज़ की मेरे दिमाग में जगह ही नहीं रहेगी। यस बच्चों चलो शुरू करते हैं। तो आज plant kingdom हो जाएगा खत्म, this is the second part. और जो नया बच्चा है बच्चों, I am doctor Gargi Singh, मैं बायो पढ़ाती हूँ एंड मैंने पीएचडी करा हुआ है, छः साल से मैं पढ़ा रही हूँ, तीन नए स्पीशीज डिस्कवर करे, दस रिसर्च पेपर लिख डाले हैं। ठीक है <laughs> ये सोचो वर्चुअल बॉक्स में क्यों नहीं आती वो मुझे पता ही नहीं है क्या होता है भाई। चलो एंड देखो मेरा क्रैश कोर्स शुरू होने वाला है तेरह तारीख से, तो जो बच्चा तरीके से थोड़ी पढ़ाई हमारी हो जाती है प्लस पे, ठीक है, if you want कि इन तीन महीने में अपना सब कुछ दे दो, बिल्कुल तरीके से पढ़ाई हो और बच्चों आपको गाइडेंस के साथ पढ़ाई हो, आपकी आपकी तैयारी हो, तो प्लस पे मेरे साथ आ सकते हो। कोड आप यूज़ करेंगे Gargi and you can also join me on Iconic पे भी आप मेरे साथ आके पढ़ सकते हो। वहाँ थोड़ी और आपको हेल्प मिल जाती है, वहाँ आपको पर्सनल गाइडेंस मिलती है, वहाँ आपको स्टडी प्लानर मिल जाता है, नोट्स मिल जाते हैं बच्चों, एंड you get test का एनालिसिस, एक एक डेडिकेटेड टीचर आपको मिल जाता है जो आपकी ही हेल्प करता है। यस, ये देखो ये रहा अपना कोर्स शुरू होने वाला है, ये रही तुम्हारी गार्गी मैम। यस बच्चों, तो ये तेरह को शुरू हो जाएगा, जल्दी से आ जाना, इसमें पूरा सिलेबस खत्म होगा। All the top educator are part of this group batch. और अगर किसी बच्चे को कोई भी दिक्कत हो उसकी प्रिपरेशन से रिलेटेड, कौन से नंबर पे कॉल करेंगे? हम कॉल करेंगे seven eight two five eight six zero two nine eight. ये मेरी टीम आपके साथ कनेक्ट हो जाएगी। यस बच्चों चलो आज हमारा इस चैप्टर का टेस्ट भी होने वाला है। देखो मैं पूरा प्लानर वैसे पूरा दे चुकी हूँ तुम्हें पूरे एक हफ्ते का, अगले हफ्ते तुम्हें अगले हफ्ते का प्लानर प्लानर मिल जाएगा, संडे को या फिर मंडे को मिल जाएगा। यस, तो टू थर्टी पे अपना टेस्ट होगा जिसमें पीवाईक्यू भी लूंगी और एनसीईआरटी के बेस्ड क्वेश्चंस भी लूंगी। एंड बच्चों नोट्स मिले थे, हैंड रिटन नोट्स, हाँ हैंड रिटन नोट्स मिले थे? ये देखो समीन मुझे बोल रहे हैं मैम एकदम मस्त हैंड रिटन नोट्स मिले। <laughs> यस बच्चों, यस, तो आपको वो सब कुछ मिलेगा ग्रुप, मतलब टेलीग्राम पे आपको सब कुछ मिल जाएगा। चलो शुरू करते हैं। अब मैं क्या करूंगी, पहले मैं टेरिडोफाइट्स कराती हूँ, फिर मैं आपको लाइफ साइकिल कराने वाली हूँ। तो एनसीईआरटी के साथ सारा बच्चा, सब बच्चा तैयार है, सब बच्चा तैयार है एनसीईआरटी के साथ? यस। और आज ना मैं ये सब नहीं सुनूंगी कि ये लेक्चर है वो लेक्चर है मैम बस ये वो, मैं तो ये सुनूंगी नहीं आज। आज कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं होगा इस तरह का। यस बच्चों, यस। अरे ब्लर नहीं है वो, उसको तुम जूम करोगे ना एकदम बढ़िया दिख रहा है, चकाचक दिख रहा है बच्चों, एकदम बढ़िया। और थोड़ा सा यार लाइक वाइक कर दो सेशन को। कैसे हो तुम, कैसे से बच्चे हो तुम? हाँ, एक ऐसे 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 लाइक वाला बटन नहीं दबता तुम, तुमसे। चलो शुरू करते हैं। टेरिडोफाइट्स, ठीक है, हम एल्गे कर चुके हैं, हम सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन कर चुके हैं, हम ब्रायोफाइट कर चुके हैं, ठीक है बच्चों। तो एल्गे में मैंने देखा था कि थैलॉइड बॉडी होती है, it is not differentiated into root stem and leaf. Bryophytes में भी देखा था मैंने थैलॉइड ही होती है, बट कहीं कहीं पे छोटे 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 लीफ जैसे आने शुरू हो गए थे, राइट। थोड़ा सा एडवांस हो गया था, ठीक है, थोड़ा सा एडवांस हो गया था, body was much more differentiated. Now we gonna talk about pteridophytes. अब देखो टेरिडोफाइट्स ने बच्चों हिस्ट्री में अपना यू नो एक बड़ा नाम कर लिया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे रूट, स्टेम और लीव्स भी आ गए और यहाँ पे वैस्कुलर सिस्टम आ गया। क्वेश्चन क्वेश्चन क्वेश्चन, यहाँ से बनेगा हमारा क्वेश्चन, ठीक है जी। तो ये रहा पहले प्लांट्स जिनके पास आ गया था जाइलम एंड फ्लोएम, ठीक है, जिनके पास आ गई थी रूट, स्टेम एंड लीव्स, वो कौन से थे? टेरिडोफाइट्स। ये पूछा जाएगा तुम्हें, पहला क्वेश्चन ये बन गया। मैं तुम्हें क्वेश्चन बताती जाऊंगी बच्चों, इन लाइन से क्या क्वेश्चन बन सकते हैं बना, बता, बताती जाऊंगी, और ना ये तुम ऐसे स्टार लिखते जाना उसकी तरफ, या फिर हाईलाइट कर लेना, या तुम्हारी मर्जी है। ओके जी, so these are the first terrestrial plants, true terrestrial plant तुम इन्हें बोल सकते हो, जिनके पास जाइलम और फ्लोएम आ गया। अब मेरा ना काम इससे नहीं चलता कि जाइलम और फ्लोएम मैंने याद रख लिया तो बस मेरा तो बस काम चल गया। नहीं नहीं, मुझे ना थोड़ी सी चीज़ें पता होनी चाहिए कि जाइलम के पास क्या है, फ्लोएम के पास क्या है। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे चुपके से, ठीक है, अपनी एनसीईआरटी में बच्चों चुपके से साइड में जाके हम क्या लिख लेंगे कि जाइलम के पास क्या है, ठीक है, लिखो जाइलम के पास एक्चुअली क्या नहीं है लिखना है हमें, <laughs> नो वेसल्स। जाइलम के पास बच्चों वेसल्स नहीं है। जिन बच्चे ने मेरे साथ एनाटमी पढ़ा है उनको पता है, उनको पता है, ठीक है। एनाटमी भी दोबारा से भी पढ़ा देंगे यार, चिंता नहीं करना। फ्लोएम आया इसके पास, फ्लोएम आया बच्चों, लेकिन फ्लोएम के पास क्या नहीं था? मुझे चैट बॉक्स में फटाफट से आंसर चाहिए कि फ्लोएम के पास क्या नहीं था। यस, फ्लोएम के पास क्या नहीं था बच्चों? जाइलम के पास तो वेसल्स नहीं थे, फ्लोएम के पास क्या नहीं था? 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 अरे दोस्त नहीं था, दोस्त नहीं था बच्चों। दोस्त कौन था इसका? कंपेनियन सेल, ठीक है। और वो किसका दोस्त होता है? सीव ट्यूब सेल का। सो नो Companion cells, no sieve tube cells, ये नहीं थे। इसके बाद तुम बोलोगे मैम फिर फ्लोएम यहाँ क्या कर रहा है? अरे फ्लोएम एक प्रिमिटिव तरह का फ्लोएम था बच्चों, ठीक है। ये प्लांट वैसे भी बहुत बड़े तो होते नहीं है, बहुत बड़े प्लांट तो होते नहीं है, तो इनको कोई चक्कर नहीं है। जाइलम में भी अगर वेसल नहीं है तो भी कोई चक्कर नहीं है, क्योंकि इनको बहुत ऊपर तक तो लेके जाना नहीं है पानी, ठीक है। यस, ये लिख लिया, चुपके से लिख लिया सब बच्चों ने, चुपके से लिखा। <laughs> चलो आ जाओ, अब आगे बढ़ते हैं। So the pteridophytes they are found in cool damp shady places, और इसीलिए बच्चों इनका जो, जो ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन है वो थोड़ा सा लिमिटेड है, क्योंकि ये इनको क्या चाहिए, इनको चाहिए you know धूप नहीं चाहिए, थोड़ा सा पानी चाहिए, इसलिए। चलो जी आगे आ जाओ। <clears throat> अब देखो बच्चों, मैंने तुम्हें बताया था गैमेटोफाइट एंड स्पोरोफाइट। अब यहाँ पे एक और चीज़ चुपके से यहाँ लिख लेंगे अपने एनसीईआरटी में, साइड में जो जगह दी होती है ना वो इसलिए दी होती है। सो द स्पोरोफाइट हियर, पहले ये हम लिख लेते हैं, फिर मैं तुम्हारे लिए पढ़ दूंगी लाइंस और बताऊंगी लाइन में से क्वेश्चंस कैसे बनेंगे। स्पोरोफाइट हमेशा क्या होता था, डिप्लॉइड, है ना। स्पोरोफाइट बच्चों is the main plant body, ठीक है। किस्मत बदल गई, जज्बात बदल गए। कैसे बदल गए? पहले एल्गे में क्या था, गैमेटोफाइट डोमिनेटिंग था, ब्रायोफाइट में गैमेटोफाइट डोमिनेटिंग था, यहां से बच्चों क्या हो जाएगा, स्पोरोफाइट डोमिनेटिंग हो जाएगा। यस, यहां से स्पोरोफाइट हो जाएगा डोमिनेटिंग, ठीक है। दुनिया बदल गई, अब दुनिया बदल गई, अब वो नहीं रहा कि मेल ही डोमिनेटिंग रहेगा, नहीं भाई फीमेल भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है। मेन प्लांट बॉडी यही है, यही है, विच इज डिवाइडेड इनटू बच्चों, which is divided into root, stem and leaf. इसको ऐसे लिखेंगे, अब मैंने अपने नोट्स में भी इसी तरह से लिखा हुआ है, रूट, स्टेम एंड लीव्स में डिवाइडेड है। यस, ओके। मल्टी सेलुलर है या यूनिसेलुलर है, ये बात सब बच्चे ध्यान से लिखेंगे। चलो, इट इज मल्टी सेलुलर, क्योंकि लाइफ साइकिल इसके ऊपर डिपेंडेंट है बच्चों, ठीक है। मल्टी सेलुलर, और ये क्या करता है, फोटोसिंथेसिस करता है या नहीं करता है? फोटोसिंथेटिक भी है, फोटो सिंथेटिक भी है भाई, याद रखना है। अब आ जाओ तुम गैमेटोफाइट के ऊपर, अब हम बात करेंगे गैमेटोफाइट की। यस, गैमेटोफाइट कैसा है अपना, गैमेटोफाइट अपना कैसा है देखते हैं। गैमेटोफाइट ऑब्वियसली अगर मैं स्पोरोफाइट को मेन बोल रही हूँ तो गैमेटोफाइट मेन तो नहीं हो सकता, लिखो गैमेटोफाइट कैसा है बच्चों, हमेशा होगा हेप्लॉइड। और कैसा है मेरा, कैसा है ये, क्या है बेचारा शॉर्ट लिव्ड है, ठीक है। और गैमेटोफाइट का एक स्पेशल नाम है, देख लो, प्रोथैलस। प्रोथैलस का शेप कैसा होता है, दिल के जैसा यार, दिल के जैसा शेप होता है प्रोथैलस का। हम्म, आज कहाँ रह गई जनता, आज जनता कहाँ रह गई? ये जो तुम करते हो ना, ये जो तुम करते हो ना, कुछ दिन आते हो फिर नहीं आते हो, फिर बोलते हो मैम मेरा ना ये हो नहीं रहा, मेरे को ना समझ में नहीं आ रहा, मैं कैसे करूँ, क्या करूँ, मेरा सिलेबस ये वो रिवीजन ऐसे वैसे। ये इसीलिए होता है because you are not consistent. हाँ, prothallus, yes it is heart shaped, It is heart shaped. Yes बच्चों, मल्टी सेलुलर होगा, यूनिसेल, मल्टी सेलुलर, मल्टी सेलुलर होगा, शॉर्ट लिव्ड होगा, शॉर्ट लिव्ड होगा, ठीक है। जल्दी से मर जाएगा, जल्दी से मर जाएगा। अब जल्दी से मर जाएगा इसका मतलब ये नहीं है कि बेचारा किसी और के लिए डिपेंडेंट है, नहीं, बिल्कुल भी नहीं है भाई, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं है। हाँ तुम लोग तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए बच्चों पढ़ रहे हैं, आज थक गए हैं सब। <laughs> देखो, yes true guardians are here, very good, yes बच्चों, true guardians are here and they will never miss any of the session. Yes, short lived है, इंडिपेंडेंट है, याद रखना है बच्चों, ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, इंडिपेंडेंट, ठीक है, इस पे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो भाई इंडिपेंडेंट है, ओके जी। अब ये क्या करता है, ये क्या करता है कि फोटोसिंथेसिस भी कर सकता है, या फिर बच्चों ये मरी हुई चीजों के ऊपर भी जिंदा रह सकता है, सैप्रोफिटिक भी हो सकता है। ये जो मैंने तुम्हें नीचे चीजें लिखवाई है ना, these are very important, इससे तुम्हारे बड़े सारे क्वेश्चंस बनेंगे। आ जाओ अब, अब आ जाओ, अब आ जाओ, ठीक है। चलो बच्चों, you may recall that in bryophyte the dominant phase in the life cycle is gametophytic body, ठीक है, वहां ये था। However in pteridophyte the main plant body is sporophyte, इसको कर लो हाईलाइट, ठीक है। और बच्चों साइड में ना ऐसे लिख भी लिया करोगे ना तो बहुत जल्दी तुम, तुम्हें ना पूरा लाइन पढ़ने की भी जरूरत नहीं होती, तुम फटाफट से ना ऐसे रिविजन कर सकते हो, ठीक है। Into true root stem and leaves, वो हमने लिख लिया, ठीक है। These organs are very well differentiated, ठीक है जी, समझ गए। वेस्कुलर टिश्यू भी है। The leaves in pteridophytes are small microphylls, ठीक है, इसकी बात करूंगी अभी। कहीं कहीं पे छोटे छोटे लीव्स दिखेंगे तुम्हें, तो हमने क्या बोल दिया, माइक्रोफिल्स बोल दिया बच्चों, ठीक है, माइक्रोफिल्स बोल दिया। क्यों भाई, माइक्रो मतलब छोटे, फिल्स मतलब लीव्स, यहां भी लिख दूं, माइक्रो का मतलब है स्मॉल, माइक्रो मीन्स स्मॉल, ठीक है। फिल्स बच्चों क्या होते हैं, लीव्स होते हैं। सिंपल हो गया, हमारे लिए तो कोई तकलीफ की बात नहीं है। चलो भाई, स्मॉल लीव्स किसमें मिलेंगे, सिलेजिनेला। कैसे याद रखेंगे बच्चों, कैसे याद रखेंगे, एस से स्मॉल, एस से सिलेजिनेला, समझे, समझे, ठीक है। NTA shocks, yes, Gargin rock, NTA shock, yes yes, ठीक है। चलो यस बच्चों, तो कैसे याद रखेंगे हम सिलेजिनेला, कैसे याद रखेंगे, एस से है सिलेजिनेला और एस से होता है स्मॉल, ऐसे याद रखो, ये मेरी ट्रिक है, ठीक है, ये मेरी ट्रिक है। अब आ जाओ तुम लार्ज पे, भाई कहीं किसी के पास बहुत बड़े लीव्स भी होंगे जैसे मैक्रोफिल्स, ठीक है, मैक्रोफिल्स में आ गया फर्न, फैन, ऐसे याद रखना, फैन बहुत बड़ा फैन, ठीक है, तो हो गया अपना क्या, फर्न हो गया। चलो इसको लिख लो, इसको ऐसे हाईलाइट कर लो, इसको भी हाईलाइट कर दो। कभी कभी ये क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं, ऐसे कोई बहुत महान क्वेश्चन यहाँ से बनेगा नहीं। अब आ जाओ तुम यहाँ पे, the sporophyte bear sporangia that are subtended by leaf like appendages called sporophylls. Oh my god, ये क्या लिख दिया, हाँ ये क्या बोल दिया, ये क्या लिख दिया, मैं बताती हूँ अभी। In some cases sporophylls may form distinct compact structure known as strobili. अभी यहाँ पे बताती हूँ, इधर बता देती हूँ तुम्हें ये क्या बोलने की कोशिश कर रहे हैं, नहीं तो फिर अगर मेरे पास यहाँ खाली पेज है तो मैं वहां बताती हूँ, यहाँ बताएंगे, इधर बताएंगे तुम्हें कि दे आर सेइंग बच्चों ये क्या बोल रहे हैं कि जो मेरा लीफ है ना, लीफ के बैक साइड पे, in case of ferns, leaf के बैक साइड पे ये है मेरा leaf, okay, this is the leaf, let us say ये हमारा लीफ है। एग्जैक्टली ऐसा नहीं होता, थोड़ा और ज़्यादा इसमें, थोड़ा और ज़्यादा इसमें हो जाता है। एग्जैक्टली बताती हूँ, चलो तुम्हें जैसा एग्जैक्टली दिखता है ना वैसे ही बनाऊंगी, रुको तुम, आज तुम रुको, ये लो, ठीक है, ऐसा होता है तुम्हारा फर्न का लीफ, ठीक है, फेदर के जैसा होता है, इसलिए हम इनको फर्न्स बोलते हैं, राइट बच्चों। इसके बैक साइड पे, फ्रंट साइड पे नहीं, बैक साइड पे, अगर मान लो ये है back side, let us say this is the back side, back side पे बच्चों आपको छोटे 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 डॉट्स दिखेंगे, और दिखते हैं, दिखते हैं। अगर कोई बच्चा हिमाचल में रहता है या फिर हिल स्टेशन पे रहता है, उसने फर्न के प्लांट देखे होंगे और उनके बैक साइड पे डॉट डॉट होते हैं। ये लो, ऐसे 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 मैंने डॉट बना दिए। मार्जिन पे बच्चों ऐसे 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 डॉट होते हैं। अब ये डॉट्स क्या है, अब मैं तुम्हें बनाऊंगी, तुम्हारे लिए बन जाऊंगी मैं माइक्रोस्कोप, ठीक है। ये पूरे के पूरे लीफ के मार्जिन पे ऐसे लगे होते हैं बैक साइड पर। यहाँ पे बनते हैं स्पोर्स बच्चों, इधर बनते हैं स्पोर्स, लेकिन ये स्पोर्स नहीं है जो मैंने डॉट बनाया है। इनको थोड़ा सा जूम कर लेंगे हम, चलो इसको जूम करते हैं। इसको जूम करूंगी तो मुझे क्या दिखेगा, इसको जूम करूंगी तो मुझे दिखेंगे स्पोरेंजिया, ठीक है, मुझे क्या दिखेंगे, स्पोरेंजिया। ये लो, ऐसा कुछ दिखेगा, ठीक है, ऐसा कुछ दिखेगा बच्चों। इसको जूम करते चलो चलो चलो, माइक्रोस्कोप बन जाते हैं तुम्हारे लिए, चलो माइक्रोस्कोप बन रहे हैं तुम्हारे लिए, देख लो। यस, मैं जूम करूंगी तो मुझे ऐसे कुछ स्ट्रक्चर्स दिखेंगे बच्चों, समथिंग लाइक दिस, देख रहे हो, बहुत सारे स्पोरेंजिया एक साथ इकट्ठा हो गए, ठीक है। अब ये जो इकट्ठा हो गए इसको मैं बोलती हूँ सॉरस। ये जो मैंने यहाँ पे blue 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 dots बनाए ना, ये क्या है बच्चों, these are sorus. एक होता है सॉरस, बहुत सारे हो गए सोराई, ठीक है। अब ये जो कलेक्शन बना, ये क्या है, दिस इज अ सॉरस। इसके अंदर क्या है, इसके अंदर बहुत सारे स्पोरेंजिया हैं, स्पोरेंजिया के अंदर स्पोर बनेंगे। ये लो, ये बन गए मेरे, ये क्या है, ये एक क्या है, स्पोरेंजिया।
स्पोरेंजियम होगा एक तो, है ना, उसके अंदर क्या बने? स्पोर्स, ठीक है। तो वो वाला लीफ जिसके अंदर बनेंगे स्पोर्स, उसको मैं क्या बोलूंगी? उसके मैं, उसको मैं क्या बोलूंगी? उसको मैं बोलूंगी स्पोरोफिल, ठीक है, उसको मैं बोलूंगी स्पोरोफिल। यस बच्चों, तो ये जो मेरा लीफ है, ये मेरा स्पेशल लीफ है जो क्या कर रहा है? स्पोर बना रहा है, इसलिए मैं इसको बोलूंगी स्पोरोफिल। फिल क्या था? लीफ। स्पोर क्या था? स्पोर बनाने वाला। यस बच्चों, यस बच्चों, बता दो ये बात समझ में आई, फटाफट से बता दो ये बात। यस मैम, एकदम चमक गई है, दिमाग में एकदम फिट हो गई है, बता दो। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, डन डन, ओके। तो बेसिकली क्या है, ये लीफ है, लीफ के पीछे आपको डॉट्स दिखेंगे, ये डॉट्स क्या है? सोरस। सोरस के अंदर क्या होंगे? बहुत सारे स्पोरेंजिया, और स्पोरेंजिया के अंदर क्या बनेगा? स्पोर्स बनेंगे। सिंपल सी बात है, ये हो गया। Yes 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 yes, very good very good. अब बच्चों कभी कभी क्या होता है ना, तुम्हारे बुक में दिया होगा कहीं कहीं पे क्या होता है कि कोन्स बन जाते हैं, ठीक है। कोन्स कैसे बनेंगे? ये कहीं कहीं पे ना मेरे जो ये स्पोरोफिल्स होते हैं ना, ये बड़े शर्मा जाते हैं, शर्मा जाते हैं तो क्या करते हैं कि सब एकदम सब बोलते हैं कि तुम भी पास आ जाओ, तुम भी पास आ जाओ, सब पास आ जाते हैं। तो सब ऐसे पास आ जाते हैं और एक कोन बन जाता है। देखो पहले ऐसे थे, ठीक है, ये जो मैंने बनाया अभी स्ट्रक्चर बनाया वो ऐसे था ना, वो ऐसे था, ठीक है, वो ऐसे था। अब इन्होंने क्या कहा, भाई मुझे शर्म आ रही है, शर्म आ रही है, शर्म आ रही है, चलो सब पास में आ जाते हैं। ये पास में आए और क्या बन गया? कोन बन गया। यस, क्या बन गया? कोन बन गया। तो समझ में आया? सो कोन कैसे बन रहा है? कोन भी स्पोरोफिल से बनता है जब वो कॉम्पैक्टली अरेंज हो जाते हैं। Is this thing clear to everybody? Yes, आ जाओ अब पढ़ लेते हैं, आप पढ़ लेते हैं, अब हमें कोई दिक्कत नहीं रहेगी। ये रहा भाई, the sporophytes bear sporangia that are subtended by leaf like appendages called sporophylls. तो क्या बोल रहे हैं, जो स्पोरोफाइट है ना मेरा, जो मेरा प्लांट है, जो मेरा मेन प्लांट है स्पोरोफाइट, उसके पास क्या होते हैं? स्पोरेंजिया होते हैं बच्चों, जो कहाँ लगे होते हैं? लीफ लाइक अपेंडेजेस के ऊपर लगे होते हैं, जिसको हम बोलते हैं स्पोरोफिल। डन डन, इसको भी हाईलाइट कर लेना, ठीक है। तो इन सम केसेस स्पोरोफिल में भी they may form distinct compact structures which are known as strobili. देखो हम साइंस के स्टूडेंट हैं, ठीक है, हम कोन्स नहीं बोलेंगे, हम बोलेंगे, हम, हम ना बड़ा फैंसी नाम लेंगे ताकि किसी को समझ में ना आए, ठीक है, ठीक है, ताकि किसी को समझ में ना आए, ताकि हम अपने आप को ना ऐसे दिखाएं कि अरे हमें तो बड़े बड़े ही you know तूफानी से बड़े ही बड़े बड़े वर्ड्स हमें पता है, तो ये स्ट्रॉबेली बोल देंगे हम उसको, ठीक है। फैंसी नेम है बच्चों, डरना मत, बस फैंसी नेम है। सो स्ट्रॉबेली या कोन्स, और किसमें मिलेंगे मुझे? सिलेजिनेला एक्विसिटम। सिलेजिनेला एक्विसिटम याद रखना है। देखो एस से स्ट्रॉबिलाई, एस से सिलेजिनेला, ठीक है, और सिलेजि-, सिलेजिनेला के साथ साथ आ गया एक्विसिटम। सिलेजिनेला के साथ क्या क्या आ गया? एक्विसिटम आ गया। यस बच्चों, ठीक है, चलो आ जाओ।
These sporangia produce spore, ठीक है, बाय मायोसिस। देखो प्लांट में आपको कोई भी क्वेश्चन अगर पूछ लिया एक्सेप्ट फॉर एल्गे, एल्गे की बात आज मैं करूंगी जब लाइफ साइकिल बताऊंगी। किसी ने भी पूछ लिया ना कि टेरिडोफाइट में कहाँ, कहाँ होता है मायोसिस, ब्रायोफाइट में मायोसिस कहाँ होता है, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, आप बोलोगे स्पोर के टाइम पे होता है मायोसिस। गैमीट्स के टाइम पे प्लांट में मायोसिस नहीं होता बच्चों। यहाँ पर जो मैं यहाँ लिख देती हूँ, लिखना ही पड़ेगा, in all plants, in all plants, ठीक है, except most of the algae, most of the algae. Meiosis कहाँ होगा? ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Except most of the algae, meiosis takes place during spore formation. और बच्चों इसको हम क्या बोलते हैं? This is known as sporic meiosis. इसको हम क्या बोलते हैं? Sporic meiosis, sporic meiosis. Gametic meiosis कहाँ मिलता है मुझे? एनिमल्स में, ठीक है। एनिमल्स के अंदर कब होता है मायोसिस? जब गैमेट्स बनते हैं। प्लांट में कब होता है बच्चों? प्लांट में कब होता है? जब स्पोर्स बनते हैं। याद रखना कुछ एल्गे को छोड़ के, ठीक है, एल्गे को छोड़ के सारे के सारे जो आपके हैं वहां पे हमेशा। तो ये लाइन ना तुम सबके लिए याद रख लो कि कब होगा भाई, कब होगा? जब, जब स्पोर बनेंगे। और स्पोर किससे बनेंगे? हमेशा स्पोर बनेंगे स्पोर मदर सेल से। स्पोर किससे बनेंगे? स्पोर मदर सेल से, राइट। सो इंपॉर्टेंट, राइट बच्चों। चलो आगे आ जाओ। The spores germinate to give rise to inconspicuous. ये क्या हो गया? इसका मतलब क्या है? इतना भारी वर्ड, इतना भारी शब्द, हाँ, इनकॉन्स्पिक्यूअस होता है मतलब छोटा, ऑलमोस्ट इनविजिबल। लिख दो यहां पे, इसका मतलब है स्मॉल, इनविजिबल, है ना बच्चों, छोटा सा है, इनविजिबल है। कौन, किसकी बात कर रहे हैं? We are talking about prothallus की बात कर रहे हैं। हाँ, free living mostly photosynthetic thalloid gametophyte known as prothallus. ये हम पहले लिखवा चुकी हूं मैं तुम्हें, वहां लिख लिया हमने, अब हमें पता है, अब हमें पता है। Okay, these gametophyte require cool damp shady place to grow. भाई इनकी ये इतने नखरे वाले, ये बहुत नखरे वाले हैं, ठीक है, ये बहुत नखरे करते हैं।
ओके, ये बहुत नखरे करते हैं कि बोलेंगे मेरे को ये नहीं चाहिए, वो नहीं चाहिए, वो नहीं चाहिए, और जो ऐसा करता है ना बच्चों वो तो ग्रो नहीं हो पाता। तो ये भी ज़्यादा जगह पे ग्रो नहीं होते, जिनके ज़्यादा नखरे उनका ग्रोथ उतना ही कम, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो <laughs> ये ज़िंदगी में जो, जो भी चीज़ मैं पढ़ाती हूँ ना, मैं ट्राई करती हूँ उसको आपके लाइफ के साथ रिलेट करने की। नेचर से आप बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हो। ये देख लो इसके कितने नखरे हैं, इतने नखरे हैं तो ज़्यादा जगह पे ग्रो ही नहीं हो पाता, ठीक है, ज़्यादा जगह पे ग्रो ही नहीं हो, एक्सक्यूज़ है, बस एक्सक्यूज़ है, मेरे को तो ये चाहिए था ये नहीं मिला, मुझे तो वो चाहिए था वो नहीं मिला, तो फिर आपको तुम वहाँ पे तुम ग्रो नहीं हो पाओगे, समझे। चलो यही हो रहा है इसके साथ, तो इसलिए रिस्ट्रिक्टेड है, ठीक है, इसलिए ज़्यादा जगह पे नहीं मिलते। तो because of this specific restricted requirement and the need for water for fertilization, इसको भी चाहिए भाई। अभी तक एल्गे को पढ़ा था, ब्रायोफाइट को पढ़ा था, एंड अब टेरिडोफाइट भी, उन्होंने भी ये क्लब ज्वाइन कर लिया, बोल रहे हैं हम भी पानी के बिना नहीं फर्टिलाइजेशन करेंगे, हम भी नहीं करेंगे, हम भी नहीं करेंगे। एंड इसमें भी बच्चों सेम स्ट्रक्चर्स हैं, एंथ्रीडिया है, आर्किगोनिया है, वही है, कोई नई कहानी नहीं है, पुरानी कहानी है, ठीक है, सब पुरानी कहानी है, कुछ भी नया नहीं आया। ये देखो, the gametophyte bears male and female sex organs, ठीक है, <clears throat> एंथ्रीडिया एंड आर्किगोनिया, मतलब कैसा दिखेगा तुम्हारा गैमेटोफाइट, ये भी बना दो जरा, बना देते हैं यार, बना देते हैं, क्या जा रहा है हमारा, क्या जा रहा है मैम, बना दो, ठीक है। दिल की शेप का एक गैमेटोफाइट बनाते हैं, आ जाओ। ऐसा कुछ दिखता है इसका जो गैमेटोफाइट होता है ना, एग्जैक्टली ऐसा कुछ दिखता है, सच में यार दिल की शेप का होता है, ऐसी मजाक की बात नहीं है, मजाक नहीं कर रहे हैं, ठीक है। और उसके पास होते हैं राइजॉइड्स, ये लो, ऐसे ऐसे राइजॉइड्स होते हैं, ओके, इस तरह से राइजॉइड्स होते हैं बच्चों। ये, ये क्या है, these are rhizoids, right. अच्छा, और यहीं पे लग जाते हैं आर्किगोनिया एंड एंथरीडिया। ये लो, मान लो ये बन गए एंथरीडिया, गोल गोल क्या होते थे, एंथरीडिया होते थे, बना दिए मैम ने, बना दिए एंथरीडिया। एंड जो फ्लास्क शेप्ड होते थे वो होते थे आर्किगोनिया, ये भी बना देती हूँ, ये लो, ये आ गया अपना पिंक कलर में आ गया आर्किगोनिया, बन गए, हो गया काम, ठीक है, बन गए sex organs, yes yes okay, चलो ठीक है बच्चों, चलो जी ये हो गया अपना prothallus, this is my prothallus, this is archegonium, ठीक है। एंड ये क्या है, ये है मेरा एंथरीडियम, ठीक है। एंथरीडियम के अंदर क्या बनेगा, एंथेरोजॉइड्स बनेंगे, वही वही पुरानी कहानी, कोई नया नहीं है। ये देखो, water is required for the transfer of antherozoid, the male gamete release from the antheridia, ठीक है, to the mouth of archegonium, archegonium तक जाते हैं। फर्टिलाइजेशन इंटरनल है यहाँ पर भी, ठीक है, आ जाओ। Fusion of male and female gamete will produce zygote, okay हमें पता है। Zygote therefore produces multicellular well differentiated sporophyte. Zygote क्या बनाता है, स्पोरोफाइट बनाता है, which is the dominant phase of pteridophyte, discuss कर चुकी हूँ। In In majority of the pteridophyte all spores are of same kind, सब एक जैसे हैं, ठीक है, कोई छोटा या बड़ा नहीं है, तो उनको हम बोलते थे होमोस्पोरस। उसको हम क्या बोलते हैं? होमोस्पोरस, मतलब सारे के सारे स्पोर्स एक जैसे हैं। लेकिन लेकिन लेकिन, ठीक है, लेकिन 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 बच्चों क्या है, सेला, ठीक है, सिलेजिनेला और Salvinian, S S, Selaginella and Salvinia, Selaginella and Salvinia ने क्या करा, उन्होंने बोला कि हम तो एक स्पोर बनाएँगे छोटा, एक बनाएँगे बड़ा, ठीक है, एक स्पोर होगा छोटा। झलक, राइजॉइड्स का क्या फंक्शन होता है, राइजॉइड्स का क्या फंक्शन होता है, जो रूट का फंक्शन होता है वो राइजॉइड्स का फंक्शन होता है, अटैच करना एंड न्यूट्रिशन लेना। चलो आ जाओ बच्चों, general like Selaginella and Salvinia आ गए। उन्होंने बोला कि हम नहीं, हम नहीं, हम तो भी अलग रहेंगे। अलग रहेंगे मतलब बच्चों एवोल्यूशन करना पड़ेगा, ठीक है। हमेशा एक ग्रुप में ना, मैं तुम्हें बताती हूँ, हमेशा आपका जैसे ब्रायोफाइट्स ने क्या लाया था, आर्किगोनिया एंड एंथ्रीडिया लाया, ठीक है, तो वो कैरेक्टर टेरिडोफाइट्स ने रख लिया, बट लेकिन टेरिडोफाइट्स ने सोचा हम कुछ और अलग भी करेंगे, ठीक है, अगर अलग नहीं करेंगे एवोल्यूशन नहीं होगा। तो कुछ टेरिडोफाइट ने सोचा कि हम दो तरह के स्पोर्स बनाएँगे, कुछ अलग करते हैं, कुछ हटके करते हैं। दो तरह के स्पोर्स बनाए, एक छोटा बनाया, एक बड़ा बनाया। So one was macro and one was micro. Micro nature में हमेशा मेल को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है बच्चों। माइक्रो नेचर में हमेशा किसको रिप्रेजेंट करता है, किसको रिप्रेजेंट करता है, मेल को, ठीक है। एंड मैक्रो हमेशा फीमेल को रिप्रेजेंट करता है। तो मेरे पास मेल स्पोर अलग से बन गए, फीमेल स्पोर अलग से बन गए, जिसको हम बोलते हैं हेटेरोस्पोरी। एंड बच्चों यहाँ साइड में लिख देती हूँ चुपके से, that heterospory was the first step, पहला स्टेप था, पहला कदम, first step in seed formation, ठीक है। क्या था? हेटेरोस्पोरी। तुम अगर एक ही जैसे स्पोर बनाओगे तो सीड नहीं बनेंगे। तो what was the first thing? First thing was heterospory. दूसरी चीज क्या थी? रिटेन करना। आ, वैसे तुम्हारे सिलेबस में है नहीं, बस मैं तुम्हें वैसे ही बता रही हूँ ताकि पता चल जाए। दूसरी चीज़ क्या थी बच्चों? रिटेन करना। जो मेरा फीमेल गैमेटोफाइट था ना, वो वहीं पे डेवलप होगा। तीसरी चीज़ क्या थी? एक प्रोटेक्टिव कवरिंग होनी चाहिए, जैसे कि इंटेग्यूमेंट्स होते हैं, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल इंटेग्यूमेंट्स। यस बच्चों, ठीक है, तो ये सब होना चाहिए। बाकी चीजें इसने हेटेरोस्पोरी कर ली थी, इसने रिटेन करना भी शुरू कर दिया था फीमेल जो गैमेटोफाइट था उसको। देखो आगे लाइन आने वाली है, देखना तुम। Megaspore and microspore germinate and give rise to female and male gametophyte, ठीक है, रेस्पेक्टिवली। मेगास्पोर क्या बनाएगा? फीमेल गैमेटोफाइट। माइक्रोस्पोर क्या बनाएगा? मेल गैमेटोफाइट बनाएगा। Okay, the female gametophyte in these plants are retained on the parent sporophyte. तो दूसरा कंडीशन मैंने क्या बोला था, अभी लिखती हूँ देखो। दूसरा कंडीशन क्या बोला था?
Retaining female gametophyte on plant body. दो चीजें ये इन्होंने कर ली, तीसरी चीज ये नहीं कर पाए, which was integuments, ठीक है। इंटेग्यूमेंट्स इनके पास नहीं थे तो ये सीड नहीं बना पाए। बच्चों दो चीजें कर ली थी, दो चीजें कर ली थी, ठीक है, दो चीजें तो हो गई थी, बायो हो गई, ठीक है, केमिस्ट्री हो गई, फिजिक्स नहीं हुई तो कैसे neet क्रैक होगा, नहीं होगा, ठीक है जी, नहीं होगा। तो ये तीन चीजें चाहिए मुझे neet क्रैक करने के लिए, बायो, फिजिक्स, केमिस्ट्री तीनों चाहिए, ठीक है। तो जो बच्चे ये सोचते हैं ना कि नहीं मैं फिजिक्स पे ज़्यादा ध्यान देता हूँ, बायो तो मैं कर लूंगा, तो वो तुम्हारा मैंने देखा है, ठीक है, केमिस्ट्री पे ज़्यादा ध्यान ले लेता हूँ, फिजिक्स पे ज़्यादा ध्यान, बायो तो मैं हो जाएगा, बायो तो हो जाएगा। बच्चों तीनों के बिना कुछ नहीं होने वाला। सो ये जो तीसरी चीज़ है ना, ये कुछ भी हो सकती है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, किसी भी बच्चे के लिए कुछ भी हो सकती है, वो मिस मत करना, नहीं तो फिर neet गया, ठीक है, नहीं तो फिर neet गया। यस बच्चों, यस, ठीक है, टेस्टा इंटेगमेंट नहीं, वो तो इंटेगमेंट्स में आएगा। यस बच्चों, चलो बता दो, बता दो, समझ में आई मेरी बात, समझ में आई मेरी बात? ये इनके पास नहीं था तो सीड नहीं बना, तो सीड नहीं बना। यस चलो, हैं क्या चल रहा है यहाँ पे? नहीं मैम बायो फेवरेट है। <laughs> हाँ बच्चों, तो सारी चीज़ें ज़रूरी हैं, ठीक है, ये तीनों चीज़ें ज़रूरी हैं, तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो सब ज़रूरी है, है ना। <clears throat> आ जाओ, तो ये बन गया the female gametophyte in this plants are retained on the parent sporophyte for variable period. The development of zygote into young embryo take place between the within the female gametophyte. This event is a precursor to seed habit. This is important. Question तुम्हारा यहीं से आएगा, क्वेश्चन तुम्हारा यहाँ से आएगा और एक यहाँ से बनेगा कि फीमेल गैमेटोफाइट यहाँ रिटेन होता है या नहीं होता है। तो यहाँ से क्वेश्चन यही बनेंगे तुम्हारे। ओके, अब आ जाओ तुम द क्लासेस, ठीक है, चार क्लासेस में हमने डिवाइड कर दिया, Psilopsida, Lycopsida, Sphenopsida and Pteropsida. नाम आप याद कर लेना, कभी-कभी क्या होता है मैच द कॉलम वाला क्वेश्चन आ जाता है। साइलोप्सिडा साइलोटम, लाइकोप्सिडा बच्चों Selaginella Lycopodium, Sphenopsida Equisetum and Pteropsida में Dryopteris, Pteris and Adiantum. Question देख लो यहाँ पे क्या क्या आएंगे, फिर से बता रही हूँ तुम्हें, एक बार फिर से बता रही हूँ। क्वेश्चन तुम्हें पूछे जाएंगे कि स्पोरोफाइट प्लांट, सॉरी टेरिडोफाइट में मेन बॉडी कौन सी होती है, तुम बोलोगे स्पोरोफाइट, ठीक है। फिर तुमसे पूछेंगे कि गैमेटोफाइट डिपेंडेंट है या इंडिपेंडेंट है, तुम बोलोगे इंडिपेंडेंट। ओ ओ कर दिया, गड़बड़ कर दी, हाँ कर दी गड़बड़, इरेज हो गया, अरे वापस आ गया, control Z, control Z, control Z. Yes बच्चों, यस, ओके। <coughs> Plant kingdom कभी इतना इजी नहीं लगा था। ओह ओह थैंक यू, शुक्रिया शुक्रिया। हाँ बच्चों देखो मैं फिर से क्वेश्चंस रिपीट कर रही हूँ, please listen to me. Okay जी चलो। हाँ फिर पूछेंगे कि भाई गैमेटोफाइट डिपेंडेंट है या इंडिपेंडेंट, तो बोलोगे इंडिपेंडेंट होता है। तीसरी चीज पूछ सकते हैं कि प्रोथैलस क्या है, तुम बोलोगे गैमेटोफाइट है। ये भी पूछा जा सकता है बच्चों। अच्छा मेरा एक क्वेश्चन का आंसर करो, मेरे एक क्वेश्चन का आंसर करो, मैं एक क्वेश्चन पूछ रही हूँ अभी, अभी के अभी तुमसे एक क्वेश्चन पूछ रही हूँ। What is the ploidy of prothallus? बताओ प्रोथैलस की प्लॉइडी क्या है, फटाफट से आंसर दो, नहीं तो मेरे को तो पता ही नहीं चलेगा कि तुम्हें समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। फटाफट से आंसर करो, यस जल्दी से। What is the ploidy of prothallus? Prothallus की प्लॉइडी क्या है? पिटाई करूंगी पिटाई, जो टू एन लिख रहा है उसकी बहुत पिटाई होगी। ऐसे यहीं से यहीं से ऐसे कान खींचूंगी तुम्हारे, देखो इधर से ऐसे चांटा पड़ेगा, गड़बड़ गड़बड़। Very good, it is haploid, it is haploid बच्चों, ठीक है, इट इज हैप्लॉइड। क्यों हैप्लॉइड है? क्योंकि ये क्या है, ये है गैमेटोफाइट। अभी ये गैमेटोफाइट का ही तो नाम है, ठीक है, गैमेटोफाइट का ही तो नाम है ये, तो ये हैप्लॉइड है। ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं तुमसे। ये देखो, ये मत सोचना कि भाई एनसीईआरटी में ये लाइन तो नहीं लिखा हुआ मैम कि ये जो होता है ना, ये, ये जो, ये, ये जो मैम, ये जो होता है प्रोथैलस, एनसीईआरटी में लाइन तो नहीं दिया हुआ कि ये हैप्लॉइड होता है। अरे पर एनसीईआरटी लिखा है ना कि ये गैमेटोफाइट होता है, और गैमेटोफाइट हमेशा क्या होता है, हैप्लॉइड होता है। यस चलो ठीक है, done, are we done, are we done with this? चलो बच्चों आ जाओ, अब चलते हैं जरा जिम्नोस्पर्म पे पहुंच जाते हैं। चलो टप्पा मारते हैं और जिम्नोस्पर्म की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है जी। हाँ लाइक मत कर देना सेशन को, बिल्कुल लाइक मत कर देना, ऐसे उंगली में दर्द हो जाएगा है ना, ऐसे यहाँ पे चोट लग जाएगी, चोट लग जाएगी अगर ऐसे ऐसे लाइक कर दिया तो बहुत बड़ी चोट लग जाएगी है ना। हाँ आ जाओ, बड़े खराब हो तुम लोग, बहुत बहुत ज्यादा खराब हो। यस जिम्नोस्पर्म बच्चों, जिम्नोस्पर्म, जिम्नो का मतलब ही होता है नेकेड, ठीक है, naked, naked, what is naked? The seeds are naked, I can see the seeds, ठीक है, I can see the seeds बच्चों, ठीक है। क्यों, क्यों ऐसा क्यों हो रहा है? क्या, क्या जब तुम एप्पल काट, एक, एक एप्पल रखा हुआ है, ठीक है, एप्पल रखा हुआ है तुम्हारे टेबल पे, एक एप्पल रखा हुआ है, क्या तुम उसके सीड देख पाते हो? ठीक है, क्या तुम उसके सीड देख पाते हो? हाँ देख पाते हो? नहीं देख पाते हो।
हाँ घायल हो जाएंगे, घायल हो जाएंगे, घायल हो जाएंगे, है ना। लाइक कर दिया तो ऐसे उंगली टूटेगी और घायल हो जाएंगे। <laughs> यस अच्छा ठीक है, चलो यस। एंड शेयर कर दिया करो यार, मैं इतनी मेहनत करके मैं अपनी तरफ से ना 100 क्या 200% तुम्हें दे रही हूँ। And I am sure bio पढ़ोगे ना तुम्हें बड़ा कॉन्फिडेंस, एक अलग लेवल का कॉन्फिडेंस आएगा बच्चों। शेयर कर दिया करो इन सेशंस को, बहुत सारे बच्चों को फायदा होगा, ठीक है। चलो तो जिम्नोस्पर्म आ गया। Gymno means naked, sperma means seed. जब मैं एक एप्पल खा रही हूँ मेरे को उसको सीड नहीं दिखते, मुझे काटना पड़ता है क्योंकि सीड छुपे हुए हैं, लेकिन जिम्नोस्पर्म के सीड नहीं छुपे हुए। अब एंजियोस्पर्म के सीड क्यों छुपे हुए हैं, क्यों छुपे हुए हैं बच्चों? क्योंकि वहाँ पे फ्रूट बनता है। फ्रूट किससे बनता है? ओवरी से बनता है। यहाँ पे सीड छुपे नहीं हुए तो मतलब यहाँ क्या नहीं होगा? ओवरी नहीं होगा, ठीक है बच्चों, ओवरी नहीं होगा। चलो फटाफट से लिख लो ना, फिर किसकी वेट कर रहे हो? Okay, so there is no ovary and because of that they are naked, they are exposed. चलो आ जाओ। The seed that develop post fertilization are not covered, they are naked. पता चल गया हमें। Gymnosperm include medium size trees या फिर टॉल ट्रीज भी आ जाते हैं। टॉल ट्रीज में कौन सा आ गया? सिकोया। और जो बहुत ही छोटू सा होता है अपना, उसका नाम क्या है? किसी को पता है? जो सबसे छोटा अपना जिम्नोस्पर्म है उसका नाम पता है किसी को? कौन बताएगा? कौन महान इंसान मुझे नाम बताएगा? जो मेरे साथ plant kingdom पढ़ चुके हैं वो बता सकते हैं। हाँ बच्चों, सबसे छोटा, सबसे छोटा जो जिम्नोस्पर्म होता है उसका नाम क्या है? उसका नाम है जैमिया पिग्मिया। लिख दूं यहाँ पे, कहीं कहीं आपको पीवाईक्यू में दिखेगा। स्मॉलेस्ट जिम्नो कौन सा है? कौन सा है? जामिया, जामिया होता है वैसे, Zamia pygmaea. Okay, is the smallest. Largest, tallest आपके बुक में लिखा हुआ है, ठीक है। जिंको, जिंको बाइलोबा होता है बच्चों एक, और एक साइकस होता है, ठीक है। अब आपको कई पीवाईक्यूज में कुछ क्वेश्चन दिख सकते हैं, इनको हम बोल देते हैं लिविंग फॉसिल, ठीक है। लिविंग फॉसिल क्यों बोला मैंने? लिविंग फॉसिल क्यों बोला मैं? अरे वॉल्फिया नहीं है भाई, वॉल्फिया कहाँ जा रहे हो तुम? वॉल्फिया बिल्कुल भी नहीं है, वॉल्फिया एंजियोस्पर्म है। लिविंग फॉसिल क्यों बोल रही हूँ मैं? क्योंकि इनकी जो फैमिली थी बच्चों, इनकी जो फैमिली थी उसमें से सब अब मर चुके हैं, सब एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। Only ginkgo and cycas are still living, इसलिए हम इनको बोलते हैं लिविंग फॉसिल, क्योंकि बाकी सब लोग फॉसिलाइज हो चुके हैं। That is why they are known as living fossil. Yes, समझ में आया? लॉजिक समझ में आया? ठीक है जी। ऐसा नहीं है कि ये फॉसिल बन चुके हैं और पता नहीं जी भी रहे हैं और पता नहीं क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, इसलिए हम इनको लिविंग फॉसिल नहीं, इसलिए नहीं बोलते, ठीक है, इसलिए नहीं बोलते हैं, समझा करो बातों को, ठीक है जी। चलो ये हो गया। Sequoia is the tallest tree, इस पे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। रेडवुड ट्री है, कैलिफोर्निया में मिलता है, The roots are generally tap root. Root बच्चों जनरली टैप रूट होती है और रूट में मुझे दो चीज़ें दिखती हैं, ठीक है। कहीं कहीं पे मुझे माइकोराइजा दिखेगा, कहीं कहीं पे मुझे कॉरेलॉइड रूट्स दिखेंगे। अब मैं कैसे याद रखूं किसमें माइकोराइजा मिलेगा, किसमें कॉरेलॉइड दिखेगा? हाँ मैम इतना सारा इन्फॉर्मेशन है, कैसे याद रखें? मैं बताती हूँ तुम्हें एक सिंपल सा ट्रिक। तो माइकोराइजा मुझे मिलता है पाइनस में और साइकस में मिलता है बच्चों मुझे कॉरेलॉइड रूट्स, जिसके अंदर रहता है cyanobacteria. C C C, Cycas, coralloid, cyanobacteria, Cycas, coralloid, cyanobacteria, ठीक है। तीनों आ गए जिनका नाम किससे है? सी से है, ठीक है बच्चों। तीनों आ गए जिनका नाम किससे है? सी से है। और ये क्या काम करेगा? नाइट्रोजन फिक्सेशन करेगा। भाई जहां पे भी साइनोबैक्टीरिया आ गया वो क्या करेगा? नाइट्रोजन फिक्सेशन करेगा। माइकोराइजा मुझे कहाँ मिलता है? पाइनस में। पाइन के जो ट्री के सीड्स होते हैं वो बिना माइकोराइजा के जर्मिनेट ही नहीं होते। यस बच्चों, बिना माइकोराइजा के जर्मिनेट ही नहीं होते, इतना इनका बुरा हाल है, ठीक है, इतना बुरा हाल है, देख लो, देख लो तुम, ओके, देख लो तुम। चलो अब कहीं पे स्टेम मुझे ब्रांच मिलती है, कहीं पे अनब्रांच मिलती है। ब्रांच कहाँ मिलेगी? ब्रांच मिलती है बच्चों पाइनस और सिड्रस में, अनब्रांच मिलती है साइकस में। साइकस इज लाइक दिस, ऐसे है और ऊपर लीव्स हैं, क्राउन होता है लीव्स का, ऐसा होता है तुम्हारा साइकस, ये इस तरीके से, ब्रांचिंग नहीं होती, there is no branching, okay. चलो Cycas, the leaves are pinnate leaves, persist for a few years. Pinnate होते हैं, पिन्नेट मतलब ऐसे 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 ऐसे, लाइक दिस, इस तरह के लीव्स होते हैं, ठीक है, कंपाउंड होते हैं। द लीव्स इन, यहां से तुम्हारा क्वेश्चन बनेगा, इसको हम करेंगे हाईलाइट। ये है तुम्हारा क्वेश्चन बच्चों, ये है तुम्हारा क्वेश्चन, ये पूरा का पूरा तुम्हारा क्वेश्चन है, आ चुका है। तो जिम्नोस्पर्म के जो लीव्स हैं वो वेरी वेल एडेप्टेड हैं, किसके लिए? सूखी जगह के लिए, ठीक है, जहां पे पानी इतना नहीं है। अब कैसे करा उन्होंने, देखो बच्चों, मेरा लीफ अगर ऐसे है तो सरफेस एरिया कितना ज़्यादा है ना, सरफेस एरिया कितना ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा पानी भी लूज करूंगी। अगर मैं अपने लीव्स को ऐसे बना दूँ, निडल लाइक बना लिए, निडल लाइक, ऐसे निडल लाइक बना लिए, सरफेस एरिया कम हो गया, पानी भी कम जाएगा। तो पहली चीज़ इन्होंने ये करी। दूसरी चीज़ इन्होंने क्या करी कि थिक क्यूटिकल का लेयर लगा लिया अपने ऊपर, मोटा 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 क्यूटिकल का लेयर लगा लिया, पानी कम जाएगा, है ना। तीसरी चीज़ क्या करी, स्टोमेटा ऊपर नहीं रखे, स्टोमेटा को नीचे ऐसे धसा दिया। स्टोमेटा कैसे चले गए, थोड़े से नीचे चले गए, तो कैसे है, संकन स्टोमेटा। तीन चीजें थी बच्चों, तीन चीजें थी। मेरा लीफ ऐसे नहीं है, ऐसे है, निडल लाइक है। दूसरा क्या है, थिक क्यूटिकल का लेयर है। तीसरा क्या है, तीसरा, तीसरा क्या है, तीसरा क्या है कि स्टोमेटा ऊपर को नहीं है, थोड़े से अंदर को चले गए ताकि मेरा पानी का लॉस कम हो जाए। Is this thing clear to everybody? Conifers में मिलता है नॉर्मली, कॉनिफर्स में कौन आता है, पाइनस एंड सिड्रस, ठीक है। मैं यहाँ लिख देती हूँ कॉनिफर्स में कौन आते हैं, जो अपने बुक में एग्जाम्पल दिए हुए हैं। कॉनिफर्स में आते हैं बच्चों पाइनस एंड सिडरस। डन, ठीक है, यस बच्चों, चलो आ जाओ। मैं साथ साथ में क्वेश्चंस भी बता रही हूँ तो ध्यान रखो, ठीक है। जब तुम दोबारा एनसीईआरटी पढ़ोगे तो तुम्हारे दिमाग में वो क्वेश्चंस याद आने चाहिए, ठीक है। चलो The gymnosperm are heterosporous. देखो बच्चों, एंजियोस्पर्म जिम्नोस्पर्म दोनों अब हेटेरोस्पोरस हो। एक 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 लाइन लिखती हूँ, एक लाइन लिख रही हूँ यहाँ पे, ये आपको काम आएगी। ऑल सीड प्रोड्यूसिंग प्लांट्स, ठीक है, सारे प्लांट्स जो सीड प्रोड्यूस करते हैं, अब वो कौन से हैं, कौन से हैं? For example gymnosperm and angiosperms. They are what? They are, ये इंपॉर्टेंट लाइन है, they are क्या होते हैं? हेटेरोस्पोरस होते हैं वो। क्यों भाई? सीड बनाने के लिए मैंने क्या बोला था? हेटेरोस्पोरस होते हैं। यस बच्चों, याद रखना, क्वेश्चन पूछा जाएगा कि हेटेरोस्पोरी कहाँ पे हर, हर प्लांट में मिलती है, ठीक है, कहाँ पे हर प्लांट में मिलती है। टेरिडोफाइट्स में ना, कुछ टेरिडोफाइट में होता है बच्चों हेटेरोस्पोरी, सब में नहीं होता। देखो बताया था ना यहाँ पे, सिर्फ कहाँ मिलेगा मुझे? सिलेजिनेला और सैल्विनिया में हेटेरोस्पोरी मिलेगा, सब में नहीं होता। ओके, इसको हाईलाइट कर देती हूँ, सब में नहीं होता बच्चों, सब में नहीं होता, याद रखना। यस, चलो अब आ जाओ, अब आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। तो सारे के सारे हेटेरोस्पोरस हैं, दिस इज इंपॉर्टेंट, इसको मैं करूंगी हाईलाइट, ठीक है। They produce haploid microspores and megaspores, ठीक है, माइक्रोस्पोर बनाएंगे, मेगास्पोर बनाएंगे, वो हम टेरिडोफाइट में डिस्कस कर चुके हैं। ओके जी, अब ये जो मेरे दो तरह के स्पोर्स हैं वो अलग अलग स्ट्रक्चर्स में बनते हैं, मतलब मेल कोन अलग बनता है, फीमेल कोन अलग बनता है बच्चों। So you will have male strobili and female strobili, ठीक है। तो मेल स्ट्रॉबिलाई बनेगा, फीमेल स्ट्रॉबिलाई बनेगा। अब इसको तुम थोड़ा सा ध्यान से सुन लो, ठीक है। The two kinds of spores are produced within sporangia that are borne on sporophylls which are arranged spirally along an axis to form lax और कॉम्पैक्ट स्ट्रॉबिलाई और कोन्स। ये तीनों एक ही चीज के नाम हैं, आप इसको लैक्स बोल सकते हो, स्ट्रॉबिलाई बोल सकते हो, कोन्स बोल सकते हो, एक ही बात है। तो बेसिकली क्या हुआ, वही वही जो हमने टेरिडोफाइट्स में पढ़ा था, मेरे स्पोरोफिल्स ऐसे थे, ऐसे थे, फिर वो ऐसे आ गए कि शर्म आ रही है, शर्म आ रही है, तुम भी, तुम भी, तुम भी, तुम भी, सब पास आ जाओ, सब पास आ जाओ, प्लीज़ मुझे शर्म आ रही है, तो ऐसे करके आ गए, ठीक है। तो ये स्पोरोफिल्स थे, राइट बच्चों। लेकिन यहाँ पे ना हमने क्या करा, उन स्पोरोफिल्स को भी डिवाइड कर दिया। जो फीमेल, जो मेल स्ट्रक्चर बनाएंगे, जो बनाएंगे मेल का स्ट्रक्चर, ठीक है, उसको मैंने क्या बोल दिया, किसी और का, उसको मैंने बोल दिया माइक्रोस्पोरोफिल्स, ठीक है। जो मेरे बनेंगे, बनाएंगे, अ, फीमेल वाले लीव्स, उसको मैं बोलूंगी मेगास्पोरोफिल्स। यस बच्चों, इसका मैं एक फ्लो चार्ट देने वाली हूँ तुम्हें, इसका मैं एक फ्लो चार्ट देने वाली हूँ जिससे तुम्हें सब याद रहेगा। देखो देखो क्या होगा, मेरे पास क्या बनेगा, मेगास्पोर बनाती हूँ। चलो पहले सबसे पहले बनाएंगे मेगास्पोर, ओके, या फिर पहले हम स्ट्रॉबिलस बनाते हैं। चलो मेगा, मेगा, ये, ये जो मैं फ्लो चार्ट दे रही हूँ this is very important. Mega sporangiate. अब ये मेगास्पोरेंजिएट क्या है ma'am? This is your female strobilus, उसका फैंसी नाम है बस, ये है तुम्हारा फीमेल स्ट्रॉबिलस, ठीक है, ओके। अब आ जाओ तुम कि ये जो मेरा मेगास्पोरेंजिएट है, ये जो मेरा कोन बना, किससे बना था बच्चों? कोन किससे बना था? मेगास्पोरोफिल से बनेगा, ठीक है, फीमेल वाले लीव से बनेगा, मेगास्पोरोफिल से बनेगा। चलो ये देखो कुछ बच्चे ना मतलब इधर उधर की ऐसी बातें कर रहे हैं ना, इनका क्या होगा, मैं इनके बारे में सोच रही हूँ, इनका क्या होगा, इनका क्या, क्या करें, कैसे ये अपना गोल के पास पहुंचेंगे। हम्म बच्चों टाइम ज़्यादा रहा ही नहीं है, तुम्हें पता है ना कितना टाइम है। चलो तुम्हारी मर्जी है, मैं तो बस तुम्हें याद दिला सकती हूँ। यस बच्चों, ये किससे, इसके अंदर क्या होगा, मेगा स्पोरोफिल्स होंगे, है ना, ओके। मेगास्पोरोफिल्स के, स्पोरोफिल्स के अंदर क्या होता था, स्पोरेंजिया होता था, लेकिन क्योंकि ये फीमेल है तो मैं मेगा लिख दूंगी और फिर स्पोरेंजिया लिख दूंगी, स्पोरेंजिया लिख दिया, ठीक है जी, ओके। मेगास्पोरेंजिया एक्चुअली क्या होता है, पता है क्या होता है? मेगास्पोरेंजिया एक्चुअली होता है ओव्यूल, ओव्यूल का ही दूसरा नाम है मेगास्पोरेंजिया, ओव्यूल्स लिख दिया। चलो जी, अब ये क्या बनाएगा, मेगास्पोरेंजिया क्या बनाएगा, मेगास्पोर बनाएगा, मेगास्पोर बनाएगा। अच्छा बच्चों, मेगास्पोर बनेगा तो मतलब यहाँ पे मायोसिस होगा, बीच में होगा मायोसिस, यहाँ हुआ मायोसिस। क्यों? क्योंकि ये सारे स्ट्रक्चर हैं two N, two N, okay, and this is also two N. ये क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं इसलिए तुम्हें बड़े अच्छे से समझा रही हूँ, ठीक है, एंड this is N. अब क्योंकि ये मेरा मेगास्पोर है, मेगास्पोर क्या बनाता है, गैमेटोफाइट बनाएगा, लेकिन ये फीमेल गैमेटोफाइट बनाएगा, फीमेल गैमेटोफाइट। मैं ये चैप्टर आपको इस तरह से पढ़ा रही हूँ कि दोबारा जब पढ़ोगे ना तो कोई दिक्कत ही ना आए, बस रिवीजन करोगे ऐसे, ओके। चलो फीमेल गैमेटोफाइट। अब फीमेल गैमेटोफाइट के अंदर यहाँ क्या होता है, कोई, कोई नया स्ट्रक्चर बनाए क्या? क्या, अ, जो जिम्नोस्पर्म है उन्होंने कुछ सोचा कि हम भी कुछ नया बना लेंगे? नहीं बच्चों, ऐसे कोई नया स्ट्रक्चर ये फीमेल में नहीं बना पाए, मेल में बनाया इन्होंने, ठीक है, मेल में बनाया, फीमेल में नहीं बना पाए। तो फीमेल के क्या, पास क्या है, फीमेल गैमेटोफाइट क्या है, टू टू फाइव आर्कीगोनिया, ठीक है। अभी तक आर्कीगोनिया नहीं बदला, ठीक है, अभी तक वही चलता आ रहा है फीमेल स्ट्रक्चर। तो मेल स्ट्रक्चर में चेंजेस आपको दिखेंगे, देख लेते हैं। अब आ जाओ तुम वही, यही यही सेम फ्लो चार्ट हम मेल के लिए भी बनाएंगे कि क्या हो रहा है। आ जाओ, माइक्रो स्पोरेंजिएट आ गया। इसको एक बार समझ लो तो जो आप एंजियोस्पर्म करोगे ना वो भी तुम्हारा क्लियर है, वो भी तुम्हारा क्लियर है। ये क्या होता है, ये मेल स्ट्रॉबिलस हो गया, मेल स्ट्रॉबिलस, ठीक है, this is your male strobilus. Okay जी, अब क्या करेंगे, इसके पास क्या होगा, माइक्रोस्पोरोफिल्स होंगे, जैसे वहां लिखा है वही सेम माइक्रो स्पोरोफिल से बना हुआ है ये, करेक्ट। ओके, अब माइक्रोस्पोरोफिल के अंदर क्या होते थे भाई, स्पोरेंजिया होंगे। ये लो आ गए स्पोरेंजिया, लेकिन कौन से स्पोरेंजिया, माइक्रोस्पोरेंजिया, ठीक है। अब क्या होगा, माइक्रोस्पोर बन जाएगा। अब क्या होगा, माइक्रोस्पोर बन जाएगा। बन गया, बन गया, बना, ओके, ठीक है, यस, ओके, हाँ बच्चों, ठीक है, चलो ये आपको बहुत हेल्प आएगा, ये ये जो माइंड मैप मैं बना रही हूँ। चलो माइक्रोस्पोर आ गए, एंड ऑब्वियसली माइक्रोस्पोर बने तो ये होंगे हेप्लॉइड। तो मायोसिस कहाँ होगा, यहाँ पे मायोसिस हो जाएगा। देख लो मैंने बोला था ना जहाँ स्पोर बनेंगे वहां मायोसिस हो गया। अच्छा अब आ जाओ, ये क्या बनाएगा भाई, ये बनाएगा मेल गैमेटोफाइट, मेल गैमेटोफाइट, ठीक है। और जो मेरा मेल गैमेटोफाइट होगा वो क्या है, पॉलन ग्रेन। पहली बार जिंदगी में पॉलन ग्रेन बने, कहाँ बने, जिम्नोस्पर्म में। क्वेश्चन पूछा जा सकता है तुम्हें, ठीक है। पॉलन ग्रेन्स बने बच्चों, पॉलन ग्रेन्स बन गए, यस। चलो तो इसको भी लिख देते हैं, टू एन है, ये भी टू एन है, ये भी टू एन है। मायोसिस के बाद तो सब स्ट्रक्चर्स आपके बन जाएंगे हेप्लॉइड, हेप्लॉइड, है ना। तो ये बात सबको क्लियर हुई, ये बात सबको क्लियर हुई, ये बच्चों सबको क्लियर आया हुआ, yes, very good, very good, very good, बहुत बढ़िया। मतलब इतने सारे बच्चे तो लिखते जा रहे हैं, यस मैम, यस मैम, पता चल रहा है, यस मैम। बच्चों तुम, तुम आगे जाने वाले हो, मैं बता रही हूँ तुम्हें, तुम आगे जाने वाले हो, तुम कुछ करने वाले हो, तुम कुछ करने वाले हो, yes, because you are consistent, you are regular and you don't give up, you don't give up बच्चों, ठीक है। मतलब तुम, I can assure you, मुझे कोई डाउट ही नहीं है कि तुम्हारा तो neet क्लियर है भाई। जिसके अंदर इतना डेडिकेशन है, जिसके अंदर इतना कमिटमेंट है, जिसके अंदर इतना कंसिस्टेंसी है, उसका neet क्लियर, डन। मेरे को कुछ बोलना ही नहीं है इसके बाद। यस, चलो आ जाओ।
अब बात करती हूँ बच्चों, यहीं पे ना मैं आपको एक और चीज़ बता देती हूँ कि ये जो मेगास्पोर है, ये जो मेगास्पोर होता है ना, ये कैसे बना, क्या हुआ। यहाँ पे ना एक micro sorry megaspore mother cell बनता है, ठीक है। एक बनता है मेरे पास मेगास्पोर मदर सेल। यस बच्चों, यस बच्चों, ओके, क्योंकि मैंने बोला ना हर एक चीज़ मदर सेल से बनती है। चलो दूसरे पेज पे बनाते हैं, हमारे पास पेज की कमी थोड़ा। तो हर एक चीज़ बनती है मदर सेल से। तो जो मेरा मेगास्पोर, मेगास्पोर मदर सेल है, ठीक है, मेगास्पोर मदर सेल है मेरा, विच इज डिप्लॉयड. ये था मेरा मेगास्पोर मदर सेल, ठीक है बच्चों। ये, ये पता क्या होता है, इस, इसके साथ ऑब्वियसली क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, यहाँ पे, यहाँ पर होगा मायोसिस, मायोसिस हुआ, मायोसिस हुआ। अब मायोसिस होगा तो चार सेल्स बनाएगा, यस क्लियरली चार सेल्स ही बनाएगा। ये लो, इसने बना दिए बच्चों चार सेल्स, ऐसे करके वन टू थ्री फोर बना दिए, वन टू थ्री फोर। क्या ये चारों सेल्स जिंदा रहते हैं? बताओ बच्चों, क्या ये चारों सेल्स जिंदा होते हैं? ये, ये चारों के चारों जिंदा रहते नहीं, तीन जिंदा रहते हैं बच्चों, एक मर, एक सॉरी तीन मर जाते हैं, एक जिंदा रहेगा। So these three, these three, three degenerate, याद रखना, वन फंक्शनल, ये बात याद रखनी है, ये पूछा जाता है। सो वन मेगास्पोर फंक्शनल, एक ही फंक्शनल रहता है। क्यों रहता है, क्यों रहता है? Very good, some of the students are writing ma'am जोश is still high, जोश is still high. Yes बच्चों, यस, हाई रहना भी चाहिए, ठीक है। तो क्यों फंक्शनल रहता है, क्यों फंक्शनल रहता है? मुझे एक बात बताओ, एक फैमिली है, एक फैमिली है, ठीक है, एक फैमिली है, उसमें चार बच्चे हैं, उनको, उनको पालना ईजी होगा या एक बच्चे को पालना ईजी होगा, बताओ मुझे, ठीक है। नेचर ने बच्चों ये जानबूझ के करा है, ये, ये नेचर ने क्यों करा है? Because it would be very very easy for the plant to nourish one megaspore as compared to the four megaspore. That is why three degenerate, because I want to focus more on one megaspore. Yes बच्चों, ठीक है, तो इसलिए तीन हो जाते हैं डीजेनरेट। तो यहाँ से भी एक चीज़ हम सीख सकते हैं बच्चों, यहाँ से भी हम एक चीज़ सीख सकते हैं कि जो फालतू की चीज़ें होती हैं उन पे ध्यान नहीं देना चाहिए। जो मेरा गोल है उस पे ध्यान दोगे तो आगे सक्सेस मिलेगी। यस बच्चों, तो ये, ये जो तीन चीज़ें मैंने डीजनरेट करी ना, तीन सेल, ये क्या है? ये है नेगेटिविटी, ये है आलसीपन, ये है रेगुलर ना रहना, ठीक है, ये है टेस्ट ना देना, ये वो चीज़ें, इनको तुम डीजनरेट कर दो, इनको कर दो तुम डीजनरेट। यस बच्चों, यस। चलो अभी मैंने यहाँ पे तुम्हें जो जो माइंड मैप बनवाया ना सब बता दिया तुम्हें, <clears throat> सब बता दिया तुम्हें। तो एनसीईआरटी, एनसीईआरटी को एक बार जरा देख लेते हैं। चलो, so microsporangia are called microsporangiate, male strobili लिखवा दिया है। The microspore develop into male gametophyte which is highly reduced, ये याद रखना, विच इज हाईली रिड्यूस्ड, बहुत ही छोटा है, कितना, तीन से चार सेल्स का होता है, ठीक है बच्चों, तीन से चार सेल्स का होता है तुम्हारा ये मेल गैमेटोफाइट। मैं लिख देती हूँ यहाँ पे थ्री टू फोर सेल्ड, ठीक है, इतने ही है, इसके पास ज्यादा नहीं होते। ये क्या है, मेरा पॉलन ग्रेन बन गया। डेवलपमेंट होगा फर्दर एंड ये पहुँच जाएगा, कहाँ पहुँच जाएगा, फीमेल स्ट्रक्चर के ऊपर। The cones bearing megasporophylls with ovule, ये क्या बनाएँगे, ये बनाएँगे मेरा फीमेल स्ट्रॉबिलाई, ठीक है। तो जो मेल और फीमेल स्ट्रॉबिलाई हैं they may be borne on the same plant, same plant के ऊपर भी हो सकते हैं बच्चों, जैसे साइकस में अलग होते हैं। तो मेरा पाइनस क्या है, पाइनस है मेरा बाइसेक्सुअल या फिर मोनोशियस, मैं यहाँ लिख देती हूँ। तो पाइनस क्या हुआ, पाइनस इज मोनोशियस, ये क्वेश्चन पूछा जाता है यार। साइकस क्या हुआ, डायशियस, याद रख लेना जी, लिख लो लिख लो लिख लो। चलो जी हो गया। अब मेरे पास आ गया देखो मेगास्पोर मदर सेल आ गया, ठीक है, डिफरेंशिएट हुआ, ठीक है, from the one cell of nucellus. Nucellus क्या है, nucellus is the tissue of your ovule. Ovule का जो टिश्यू होता है उसको हम बोलते हैं न्यूसेलस, लिख देती हूँ यहाँ पे टिश्यू ऑफ ओव्यूल, उसको हम बोलते हैं न्यूसेलस, ठीक है। चलो आ जाओ। The nucellus is protected by envelope and the composite structure is known as ovule. पूरा का पूरा जो स्ट्रक्चर है उसको हम ओव्यूल बोलते हैं। एक मैं ओव्यूल तुम्हें बना के बता देती हूँ कि जिम्नोस्पर्म में कैसा होता है ओव्यूल। आ जाओ, ठीक है, ये रहा। अभी this is covered by, this is covered by ये लो, ठीक है, इंटेग्यूमेंट आ गया। अरे ये क्या हो गया, क्या मैं इसको नहीं कर पाऊँगी, एक गड़बड़ हो गई बच्चों, एक ना गड़बड़ हो गई, इसको मैं इरेज कर रही हूँ क्योंकि जिम्नोस्पर्म का जो ओव्यूल होता है ना वो ऐसा नहीं होता। मैं और मैं तुम्हें बताऊँ क्या गड़बड़ हुई थी, I don't know कितने लोगों ने वो गड़बड़ पकड़ी होगी। हाँ, जिम्नोस्पर्म का ओव्यूल होता है सीधा, ठीक है, हम एंजियोस्पर्म का उल्टा ओव्यूल बनाते रहते हैं ना, तो हमें वो आदत पड़ गई है। जिम्नोस्पर्म का ओव्यूल होता है सीधा, जिसको हम बोलते हैं ऑर्थोट्रोपस।
ऑर्थोट्रोपस क्या है? सीधा है, इरेक्ट है, ठीक है। सो दिस इज ऑर्थोट्रोपस। अब ये क्या है? दिस इज माइक्रोपाइल, ओके। ये क्या है? दिस इज न्यूसेलस, राइट बच्चों। ये क्या है? वन इंटेग्यूमेंट, एक ही इंटेग्यूमेंट होता है, इसके पास दो होते हैं एंजियोस्पर्म में। सो देयर इज इंटेग्यूमेंट वन, इसको हम बोलते हैं unitegmic, this is known as unitegmic, ठीक है बच्चों। कोई देखो मुझसे पलक पूछ रही है, मैम एक बात बताओ कि <coughs> आपके जो ये माइंड मैप्स है उसके बाद एनसीईआरटी पढ़ने की जरूरत नहीं है। <coughs> एनसीईआरटी आपको पढ़नी पड़ेगी, चाहे कुछ भी हो जाए एनसीईआरटी आपको पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। एनसीईआरटी का कोई वो नहीं है बच्चों। मैं और, और अगर आपको कोई टीचर ऐसा बोल भी रहा है ना कि मेरे नोट्स पढ़ लो, एनसीईआरटी पढ़ने की जरूरत नहीं है, प्लीज़ उनको मत सुनो। मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ तुमसे, प्लीज़ उनको मत सुनो, ठीक है। उनकी बातें मत सुनना यार प्लीज़, एनसीईआरटी तो पढ़नी ही पढ़नी है। यस बच्चों, एनसीईआरटी के बिना कुछ नहीं हो सकता। यस चलो आ जाओ। The nucellus is protected by envelope, integument बता दिया। The composite structure is known as ovule. ये मेरा पूरा का पूरा ओव्यूल है। Ovule are borne on megasporophylls which may be clustered, ठीक है, मेगास्पोरोफिल जो क्लस्टर हो जाते हैं, कोन बना लेते हैं। The megaspore mother cell divides mitotically to form four megaspores, चार मेगास्पोर बना दिए मायोटिकली, ठीक है। One of the megaspore enclosed within the megasporium developed into multicellular female gametophyte, तीन हो जाते हैं डीजनरेट। तो ये आप इस चीज पे ध्यान देना कि क्वेश्चन ऐसे बन सकता है, ओके। और वो क्या बनाएगा? टू और मोर आर्कीगोनिया। मल्टीसेलुलर गैमेटोफाइट है वो उसके अंदर ही रहेगा, आपके पेड़ के अंदर ही रहेगा, कहीं और नहीं जाएगा। Unlike bryophytes and pteridophyte in gymnosperm, the male and female gametophyte do not have independent free living. Sporophyte independent होगा, gametophyte is not independent, that is dependent on the sporophyte, ठीक है। चलो आ जाओ, इसको भी हाईलाइट कर लो बच्चों, ये पूछा जाएगा, ये क्वेश्चन भी पूछा जाएगा, लाइन पे क्वेश्चन आ जाता है, आया हुआ है। They remain within the sporangia retained on the sporophyte, अंदर ही रहेंगे। The pollen grain release from the sporangium, ठीक है, हवा से उड़ के जाएंगे तो यहाँ पे क्या है, विंड पॉलिनेशन होता है, लिख लो। यहाँ पे किसी और प्रकार का पॉलिनेशन नहीं होता, विंड पॉलिनेशन होता है। ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, only wind pollination is happening here, ठीक है। ये लो, the pollen tube carrying the male gamete towards the archegonia in the ovule and discharge their content, ठीक है, रिलीज कर देंगे। Following fertilization zygote develops into embryo and ovule बनेगा, सीड बनेगा, ठीक है, मतलब ओव्यूल के, ओव्यूल की जगह बन जाएगा seed. Seeds are not covered, ये हो गया। पॉलन ट्यूब जब लेके जाती है बच्चों, इसको क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, what is this called, this is known as siphonogamy.
जब पॉलन ट्यूब लेके जा रही है पॉलन ग्रेन को, सॉरी स्पर्म्स को, पॉलन ग्रेन बोल रही हूँ, जब पॉलन ग्रेन पॉलन ट्यूब बना रहा है, दिस इज पॉलन ट्यूब, तो इसको हम क्या बोलते हैं? सिफनोगेमी। ये क्या है? स्पर्म्स, राइट। ये क्या है? स्पर्म। और साइकस के पास सीलिएटेड स्पर्म्स होते हैं, ये बात याद रखना, कभी-कभी पूछ लिया जाता है। साइकस के पास होते हैं सीलिएटेड स्पर्म्स, नहीं तो otherwise the sperms are non motile, ठीक है, the sperms are non motile, यहां लिख दूं, ठीक है। ऐसे कुछ होते हैं, मैं शेप पता नहीं ठीक से बना पाऊंगी या नहीं, ऐसे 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 सीलिया लगा होता है, ऐसे स्पर्म होते हैं उसके, याद रखना। यस, चलो। एंजियोस्पर्म, बच्चों एंजियोस्पर्म तो बड़ा इजी है, एंजियोस्पर्म तो हमें सबको आता है, ठीक है। यस, चलो एंजियो बच्चों थोड़ा सा थोड़ा सा पार्ट रह रहा है, हम क्यों घबरा रहे हैं, हम क्यों घबरा रहे हैं, थोड़ा सा पार्ट रह रहा है, ठीक है, चलो आ जाओ। हाँ Ishrat, yes Ishrat, wind winged pollen grains भी होते हैं, मैं बता देती हूँ, विंग्ड पॉलन ग्रेन्स भी होते हैं बिल्कुल। देखो पॉलन ग्रेन ऐसा ऐसा दिखता है, ऐसा ऐसा भी दिखता है, तुम तुम्हारा पॉलन ग्रेन <laughs> बता रही हूँ तुम्हें, समथिंग लाइक दिस, ऐसे ऐसे, तो विंग्ड पॉलन ग्रेन्स भी आपको यहाँ मिलते हैं, विंग्ड पॉलन ग्रेन्स। बच्चों यहाँ पे विंग्ड सीड्स भी मिलते हैं आपको, कैसे दिखते हैं वो, दे लुक लाइक दिस। ये रहा मेरा सीड, ठीक है, और ये रहा मेरे सीड का विंग, तो विंग्ड सीड्स भी यहाँ मिलेंगे आपको, विंग्ड सीड्स भी मिलते हैं इस जिम्नोस्पर्म में आपको, ताकि हवा से उड़ के चले जाएं यार, सिंपल सी बात है। आ जाओ भाई, एंजियोस्पर्म क्या होते हैं? फूल वाले प्लांट होते हैं अपने एंजियोस्पर्म, ठीक है। ये लो आ गया फ्लावर आ गया यहाँ पे, जिसके पास होगा फूल वो होगा एंजियोस्पर्म। हर एक प्लांट जिसके पास फूल है वो है एंजियोस्पर्म, ठीक है। तो seeds are enclosed in fruits, yes, they are exceptionally large group. क्यों? क्योंकि इनके नखरे नहीं हैं, क्योंकि ये एडजस्ट हो जाते हैं। ये बोलते हैं अच्छा ठीक है कोई बात नहीं, ये ये सिचुएशन है, मैं अपने आप को एडजस्ट कर लूंगा यार, कोई बात नहीं, कोई चक्कर नहीं है। तो इसीलिए एंजियोस्पर्म बच्चों हर चीज़ में वो चीज़ सक्सेसफुल होती है जिसके पास बहाने नहीं होते, जो जो भी मिला है उससे बेस्ट करने का ट्राई करती है। इवोल्यूशन तुम्हें यही सिखा रहा है, बायोलॉजी तुम्हें यही सिखा रही है, और इस चीज़ को तुम अपनी लाइफ में भी लगाओ। तो एंजियोस्पर्म ऐसे ही नहीं सबसे ज़्यादा एडवांस बन गई। वो क्यों एडवांस बने? बिकॉज बिकॉज Because they can occur in wide range of habitat. उन्होंने बोला ब्रिंग इट ऑन, तुम मुझे डेजर्ट में बोल रहे हो रहने के लिए, रह लूँगा। तुम मुझे रेन फॉरेस्ट में बोल रहे हो रहने के लिए, रह लूँगा। तुम मुझे पानी में बोल रहे हो रहने के लिए, रह लूँगा। तुम मुझे पहाड़ों में बोल रहे हो रहने के लिए, रह लूँगा। ठीक है, so that's the spirit, that's the spirit. Bio से यही सीखना चाहिए तुम्हें। यस, चलो ओके, चलो। They range in size from smallest, सबसे छोटा कौन सा होता है बच्चों? वोल्फिया, इतना नन्नू सा होता है ना कि मेरे फिंगर टिप पे भी नहीं मतलब आ पाए वो बेचारा। टॉलेस्ट कौन सा है? Eucalyptus is the tallest tree. Okay, they provide बड़ी सारी चीज़ें मिलती हैं हमें उनसे, मेडिसिन मिलती है, फूड मिलता है, फॉडर मिलता है। चलो जी, दो में डिवाइड कर सकती हूँ मैं, डाइकॉट एंड मोनोकॉट। ठीक है, बहुत अच्छे से हम डाइकॉट और मोनोकॉट कहाँ पढ़ते हैं? इन केस ऑफ एनाटमी वहाँ पढ़ते हैं, बट यहाँ पे भी कुछ जो चीज़ें बताई गई हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। चलो भाई, डाइकॉट्स में बच्चों क्या है, दो कॉटलिडन होते हैं। कॉटलिडन क्या होता है? इट इज एम्ब्रियोनिक लीफ, ठीक है, जो जिसके पास दो हुए मैंने डाइकॉट बोल दिया, जिसके पास एक हुआ मैंने मोनोकॉट बोल दिया। रेटिकुलेट वेनेशन होता है, रेटिकुलेट वेनेशन कैसा होता है? नेटवर्क के जैसा होता है, ठीक है। टेट्रामेरस और पेंटामेरस फ्लावर का क्या मतलब है? टेट्रामेरस मतलब तीन के, सॉरी चार के मल्टीपल में, पेंटामेरस मतलब पाँच के मल्टीपल में। मतलब अगर कोई फ्लावर है जिसके पास है दस पेटल्स तो मेरा हो गया डाइकॉट, आठ पेटल्स तो मेरा हो गया डाइकॉट। लेकिन बच्चों तीन के मल्टीपल में आ गया, ठीक है, तीन के मल्टीपल में आ गया तो वो हो जाएगा monocot. That is going to be monocot. मुझे कोई और कलर चाहिए, ठीक है। सो मोनोकॉट जो आ गया मेरा, उसमें क्या होगा? पैरेलल वेनेशन होगा, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, ट्राइमेरस फ्लावर होगा। आ जाओ आगे। अब भाई ये भी बताने की जरूरत है कि मेल सेक्स ऑर्गन कौन सा होता है, यहाँ पे स्टेमेन्स होता है, बचपन की बात है, ठीक है। एंड स्टेमन के पास क्या होता है बच्चों? फिलामेंट होता है एंड एंथर होता है। एक और चीज मैं आपको बताऊँगी यहाँ पे, I will tell you one more thing, one more thing I will tell you, ठीक है। फिलामेंट एंथर हमने पढ़ा हुआ है, लेकिन एक चीज हमें और पता होनी चाहिए कि यहाँ पे अगर ये है मेरा स्टेमन, ठीक है, ये हो गया फिलामेंट, ओके बच्चों, और ये हो गया आपका एंथर, ये हो गया एंथर, ठीक है। अब एंथर और फिलामेंट को जोड़ता कौन है? कौन जोड़ता है? एंथर और फिलामेंट को जोड़ता है एक टिश्यू, ठीक है, एक टिश्यू जोड़ता है जिसको हम बोलते हैं कनेक्टिव। ये भी पता होना चाहिए। तो ये जो ऑरेंज वाला टिश्यू है ये है कनेक्टिव। पूछ लिया तो क्या करेंगे, क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में बात होती है इसकी, ठीक है। ये क्या है? एंथर। नॉर्मली क्या होता है? एंथर होता है बाइलोब्ड, जिसको हम बोलते हैं बाइथिकस। डिटेल में पढ़ेंगे sexual reproduction in flowering plants में। ये क्या है बच्चों? Filament. This is filament, okay. Anther के अंदर क्या बनेंगे? Pollen grains.
यहीं बनेंगे पॉलन ग्रेन्स। ओके चलो हो गया। Yes very good very good. Diagram अच्छा लगा? तो मेरे डिटेल सेशंस अगर लगाओ ना तो मैं ऐसे बढ़िया बढ़िया डायग्राम बनाऊं तुम्हारे लिए। <laughs> तो जो बच्चा, जो बच्चा कोई यहाँ बच्चा है जो 23 के लिए तैयारी कर रहा है, बताओ मुझे, कोई है जो 23 के लिए तैयारी कर रहा है? Is there, is there anybody who is preparing for 23? या सब 22 वाले हैं यहाँ पर? हाँ, जो 23 वाले ना, कभी डिटेल सेशन में आना मेरे, ठीक है, मजा आ जाएगा तुम्हें, मैं सच में बता रही हूँ, मजा आ जाएगा। अभी तो थोड़ा सा स्पीड लेके चलना पड़ता है ना बच्चों, तो क्योंकि ये तो रिवीजन हो रहा है, है ना, ये तो रिवीजन हो रहा है। यस, हाँ, अरे सारे बच्चे 22 वाले हैं यहाँ पे, तो भाई कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं बच्चों, कोई बात नहीं। हाँ चलो, यस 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 यस, आ जाओ। तो भाई स्टेमन आ गया, स्टेमन के कुछ पार्ट्स बता दिए मैंने, ठीक है। It consist of cylinder, filament and anther as the tip. नहीं बच्चों, कनेक्टिव भी है, उसको आप अभी अपनी बुक में ड्रॉ कर लेंगे ऐसे के ऐसा। तो ये हो गया, ठीक है। एंथर के अंदर क्या बनेंगे? पॉलन ग्रेन्स बनेंगे, जिसके जो कैसे बनेंगे? डिवीजन होके बनेंगे। किसका डिवीजन होगा? किसका डिवीजन होगा रे? माइक्रोस्पोर कैसे बनेंगे बच्चों? माइक्रोस्पोर मदर सेल का डिवीजन होगा, मायोसिस होगा। और उसके बाद मैं यहाँ पे लिख रही हूँ, मैं यहाँ पे लिख रही हूँ क्योंकि तुम भूल जाओगे, तुम्हारे ऊपर ना मेरे को भरोसा थोड़ा कभी-कभी कम हो जाता है, इसलिए मैं हर एक चीज़ को यहाँ पे लिख रही हूँ, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं यहाँ लिखूंगी। सो माइक्रोस्पोर मदर सेल, बच्चों आप भी लिख लो उसको, ठीक है। टू एन होगा ऑब्वियसली। ये क्या बनाएगा? ये क्या बनाएगा? मान लो ये है मेरा microspore mother cell, this is the microspore mother cell. अब ये क्या करेगा? यहाँ पे होगा मायोसिस, यहाँ पे होगा मायोसिस, ठीक है। अब मायोसिस हुआ, ये क्या बनाएगा? माइक्रोस्पोर बनाएगा, जो क्या होंगे? हैप्लॉइड, क्योंकि मायोसिस हुआ है। अब मेरे पास क्या होगा? मेरे पास टेट्राड बनता है बच्चों। तो वन टू थ्री फोर, ऐसे टेट्राड बन जाएगा। तो मेरे पास चार सेल्स बन गए। ये क्या है? ये है मेरे माइक्रोस्पोर्स। यहाँ कोई नहीं मरता, सब जिंदा रहते हैं, ठीक है। यहाँ पर बच्चों कोई नहीं मरता, सब जिंदा रहते हैं, ठीक है। <laughs> प्यार झुकता नहीं, गार्गी मैम रुकते नहीं। <laughs> ओके ओके, तो बच्चों याद रखना यहाँ पे कुछ नहीं मरने वाला, सब जिंदा रहेंगे। क्यों? क्योंकि मुझे बहुत सारे पॉलन ग्रेन्स चाहिए यार बच्चों। इसी माइक्रोस्पोर से क्या बन जाएगा आगे? पॉलन ग्रेन्स बन जाएंगे छोटू छोटू, ये सब अलग हो जाएंगे। ये देखो या क्या होगा, पॉलन ग्रेन इन्हीं से बनते हैं, पॉलन ग्रेन बन जाएंगे, ठीक है। ओके, पॉलन ग्रेन का क्या स्ट्रक्चर होता है वो हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पढ़ेंगे, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है। So the female sex organ in flower is pistil, हम सबको पता है। Pistil is, it consist ovary, ठीक है, और फिर ऊपर आ जाएगा style and stigma. Inside the ovary ovules are present, generally each ovary has megaspore mother cell, ठीक है। हर एक ओव्यूल, ओव्यूल के पास मेगास्पोर मदर सेल होगा बच्चों, जो हमने पहले बात करी थी, एंड वो भी मायोसिस करके चार हेप्लॉइड मेगास्पोर बनाएगा। वही पुरानी बात जो जिम्नोस्पर्म में करेगी, तीन डीजनरेट हो गई, ठीक है, तो इसको हम करेंगे हाईलाइट, भाई तीन मर गए, इसको तो हाईलाइट करना पड़ेगा। अब एक ही फंक्शनल रहेगा, वही मेरा क्या बनाएगा, क्या बनाएगा, male gameto, sorry female gametophyte बनाएगा, जिसको हम बोलते हैं एम्ब्रियो सैक। और एम्ब्रियो सैक में क्या क्या स्ट्रक्चर्स होते हैं अब मैं इसको भी बता देती हूँ, रुक जाओ रुक जाओ तुम दो मिनट रुक जाओ। तो क्या था बच्चों, वी विल स्टार्ट विद <clears throat> ये लो, इसका ओव्यूल भी बना देती हूँ ना, ऐसे तो फिर फेयर नहीं होगा। इसका ओव्यूल भी एक बार समझ लेते हैं, है ना। चलो ये टेढ़ू सा बन गया, चलो कोई बात नहीं, कुछ नहीं होता। अब बच्चों इसका ओव्यूल होगा उल्टा, ठीक है, यहाँ पे ओव्यूल मेरा बनेगा उल्टा। ये आया, काफी गंदा बन गया, चलो मैं सिर्फ एम्ब्रियो सैक बना देती हूँ। I will make only the embryo sac वाला पार्ट। चलो आ जाओ, एम्ब्रियो सैक में क्या होगा बच्चों, एक इस तरफ होगा अपना एग, ठीक है। एग के आजू बाजू में क्या प्रेजेंट है, एग के आजू बाजू में प्रेजेंट है दो छोटे से सेल, जिसको हम बोलते हैं सिनर्जिड। सिनर्जिड के पास क्या है, फिलीफॉर्म एपरेटस। ओके, ऊपर की तरफ क्या होते हैं, ऊपर की तरफ क्या होते हैं, वी हैव थ्री सेल्स, जिसको हम बोलते हैं एंटीपोडल्स, बना दिए एंटीपोडल्स। ओके जी, इसका न्यूक्लियस, इसका न्यूक्लियस, इसका खुद का न्यूक्लियस। बच्चों सेंटर में होते हैं दो सेल्स, सेल्स नहीं मतलब दो न्यूक्लियाई, ये लो सेंटर में दो न्यूक्लियाई, एंड सेंटर में एक बहुत बड़ा सेल भी होता है जिसको हम बोलते हैं सेंट्रल सेल, ये वाला सेल। तो इस स्ट्रक्चर में how many cells are there, कितने सेल्स हैं एक बार काउंट कर लेंगे, क्वेश्चन पूछा जाता है। वन, सबसे बड़ा one, two, three, four, five, six, seven, seven cells, ठीक है, सेवन सेल्स हो गए। कितने न्यूक्लियाई हैं, one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight nucleate structure, ठीक है, एट न्यूक्लिएट स्ट्रक्चर। एंजियोस्पर्म में होता है बच्चों एनाट्रोपस, ठीक है, एंजियोस्पर्म में एनाट्रोपस ओव्यूल होता है, उल्टा होता है तुम्हारा ओव्यूल। बना दूं क्या, बना ही दूं क्या ओव्यूल, बना ही देते हैं, चलो इसको बना ही देते हैं बच्चों, ये लो, ऐसी भी क्या बात हो गई, ओव्यूल हम पूरा ही कर देते हैं, ये लो, ठीक है।
अगर मैं बता ही रही हूँ तो अबे क्या हो रहा है भाई, ये क्या हुआ, कुछ चल क्यों नहीं रहा है? ले लो भाई, एक सेकेंड। ओहो हो हो, फ्रीज हो गया, फ्रीज, मेरा सिस्टम नहीं चल रहा है भाई। ये क्या हुआ भाई, ये क्या हो गया? हैं बच्चों, बच्चों ये तो कुछ भी नहीं हो रहा है। <laughs> मेरा सिस्टम ही, एक सेकेंड यार, the whole system is not working, it is not working. Okay चलो अब चल पड़ा है, अब चला, अब चला, अब चला, चल गया, चल गया, चल गया भाई, चल गया। यस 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 यस, हो गया, हो गया, ठीक हो गया, ठीक हो गया बच्चों, ठीक हो गया। टेक्नोलॉजी का थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता है ना कभी कभी। हाँ जी मैं बता रही हूँ कौन सा ओव्यूल होता है इसके पास, पहले ओव्यूल बना तो दूँ। ये आया बच्चों एक इंटेग्यूमेंट, अब आ जाएगा दूसरा इंटेग्यूमेंट, ठीक है। अब देखो मैंने उल्टा बनाया है इसको, तो जब उल्टा होगा मेरा ओव्यूल, उस केस में मैं उस ओव्यूल को बोलती हूँ एनाट्रोपस, ठीक है। तो ये क्या है, this is a anatropous ovule. Anatropous ovule मुझे कहाँ मिलता है, एंजियोस्पर्म में। So what are these, there are two integuments, ठीक है बच्चों। और ये क्या है, दिस इज न्यूसेलस का टिश्यू, और ये क्या है, this is embryo, embryo sac, okay. और ऊपर वाले जो तीन सेल्स हैं वो क्या है, एंटीपोडल्स, राइट। ये क्या है, बहुत बड़ा जो सेल है वो है एग। ये जो दो इसके साइड में है वो क्या है, सिनर्जिड्स, ये तीनों मिलके क्या बनाते हैं बच्चों? एग एपरेटस, राइट। और ये क्या है? पोलर न्यूक्लियाई, पोलर न्यूक्लियाई, ठीक है। And this is the central cell, central cell, ये होता है तुम्हारा ओव्यूल, ठीक है, ये होता है तुम्हारा ओव्यूल। ओके बच्चों, जो, जो इसका स्टॉक होता है उसको हम फ्यूनिकल बोल देते हैं। ओके, हाइलम क्या होता है? कुछ बच्चे बोल रहे हैं मैम हाइलम, हाइलम ये होता है बच्चों, ये जो पॉइंट ऑफ अटैचमेंट है ना ओव्यूल का फ्यूनिकल के साथ, इस, इस पॉइंट को हम बोलते हैं hilum. This point is known as hilum. Okay, yes. अब तो बच्चों अंत ही होने, अब सिर्फ लाइफ साइकिल रह गए हैं, ठीक है। लाइफ साइकिल हम फटाफट कर देंगे। थोड़ा सा पानी पी लूं मैं प्लीज। ओके, देखो आज फिर से शुरू हो गए, मैम थोड़ा जल्दी कीजिए मैम प्लीज। हाँ बच्चों, मैं, मैं, मैं ना, चलो मैं इसको एड्रेस ही नहीं करती, इस चीज़ को मैं एड्रेस ही नहीं करती, है ना, नहीं तो फिर ना उसमें टाइम वेस्ट ही होता है। मैं तो इस चैप्टर को ना आधे घंटे में भी ख़त्म करा सकती हूँ, लेकिन क्या आप उस स्टेज पे हो कि आप आधे घंटे में चैप्टर को ख़त्म करो? हाँ, यस। हाउस द जोश, हाउस द जोश, बोलो। आपको पता है अभी आपका सेशन चलते चलते कितना टाइम हुआ है? One hour and ten minutes, एक घंटा और दस मिनट हुआ है अभी, ठीक है। यस, हाँ, ओके, चलो आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, वापस आ जाओ, वापस। तो दिस इज माइक्रोपाइल बच्चों, ये होता है तुम्हारा माइक्रोपाइलर एंड, ये होता है कलेजल एंड, ठीक है। जहाँ पे एंटीपोडल्स होते हैं उसको बोलते हैं कलेजल एंड, जहाँ पे माइक्रोपाइल होता है उसको हम बोलते हैं माइक्रोपाइलर एंड, ठीक है। चलो अब देखते हैं क्या है। तो होता क्या है कि भाई ये जो मेरे दो न्यूक्लियाई थे, पोलर न्यूक्लियाई थे, फ्यूज कर जाते हैं और ये सेकेंडरी न्यूक्लियस बना लेते हैं, ठीक है। सेकेंडरी न्यूक्लियस बना लिया। पॉलन ट्यूब आया, किसको लेकर आया, किसको लेकर आया बच्चों, किसको लेकर आया? यस, पॉलन ट्यूब आया, पॉलन ट्यूब लेकर आया स्पर्म्स को, ठीक है, स्पर्म्स को लेकर दो स्पर्म्स आएंगे, दो स्पर्म्स आएंगे, एक स्पर्म फ्यूज करेगा, एक स्पर्म फ्यूज करेगा विद द एग। ये लिखो यहाँ, कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है, ये देखो, pollen tube enters embryo sac and two gametes are discharge. तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि कितने गैमीट आते हैं, दो आते हैं, दो आते हैं, ठीक है जी, ओके, दो आते हैं। यस बच्चों, high high, very good very good, जोश हाई रहना चाहिए यार, जोश बिल्कुल हाई रहेगा हमारा, बिल्कुल कम नहीं होगा, ठीक है, कम नहीं होगा, अलाउड ही नहीं है भाई, अलाउड ही नहीं है कम होना जोश। ओके चलो, one of the male gamete fuses with egg cell, इसको हम बोलेंगे सिनगैमी, जो बनाएगा जाइगोट, ठीक है। दूसरा बच्चों किसके साथ फ्यूज करेगा, सेकेंडरी न्यूक्लियस, जिसको जो बनाएगा एंडोस्पर्म। मैं यहां लिख रही हूं, ठीक है, मैं यहां लिख रही हूं। So one male gamete plus egg, ये क्या बनाएंगे, ये बनाएंगे जाइगोट। जाइगोट बन गया, डिप्लॉइड बना, ये हैप्लॉइड था, ये भी हैप्लॉइड था, बन गया डिप्लॉइड। अब जो दूसरा सेकंड मेल गैमीट है, सेकंड मेल गैमीट है, थोड़ा पतला लेते हैं, ठीक है, वो क्या करेगा बच्चों, वो अरे करेगा कुछ नहीं, वो किसके साथ फ्यूज करेगा, it will fuse with the secondary nucleus, जो हमने अभी पोलर न्यूक्लियाई को फ्यूज करा था, सेकेंडरी न्यूक्लियस मेरा होता है डिप्लॉइड और ये है मेरा हैप्लॉइड, दोनों फ्यूज हो जाएंगे। इसको क्या बोलूंगी मैं, this will be, this will create pen, P E N जो होगा ट्रिप्लॉइड। पेन क्या होता है, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस, जिससे मेरा क्या बनेगा फर्दर फ्यूचर में क्या बनेगा बच्चों, फ्यूचर में क्या बनेगा, फ्यूचर में बनेगा, फ्यूचर में बनेगा एंडोस्पर्म। यस, फ्यूचर में बनेगा एंडोस्पर्म। यस, ओके, फ्यूचर में इससे बनेगा एंडोस्पर्म। अब एक बात तुम्हें यहाँ याद रखनी है कि यहाँ पे एंडोस्पर्म होगा ट्रिप्लॉइड, ठीक है, लेकिन जो जिम्नोस्पर्म होते हैं वहां होता है, वहां होता है हैप्लॉइड। एंडोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म, यहां होता है बच्चों थ्री एन वाला और यहां होता है एन। याद रखना, इस पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, प्लीज इसको यहीं पे साइड में लिख लेना, ठीक है, इसको यहीं पे साइड में लिख लेना। चलो जी आ जाओ। अब इसी को हम बोलते हैं डबल फर्टिलाइजेशन। यहाँ पे क्योंकि तीन फ्यूज हुए तो इसको मैं ट्रिपल फ्यूजन भी बोल सकती हूँ, इसको बच्चों वेजिटेटिव फर्टिलाइजेशन भी बोलते हैं, दोनों चीजें बोल सकते हो, ट्रिपल फ्यूजन भी बोल सकते हो, वेजिटेटिव फर्टिलाइजेशन भी बोल सकते हो। ये रहा, ठीक है, तो यहाँ पे हाईलाइट करा दो तुम्हें, this event is known as double fertilization which is unique to angiosperm, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। अब मेरा जो जाइगोट है वो डेवलप होगा और क्या बनाएगा, वो क्या बनाएगा, वो बनाएगा एम्ब्रियो, और जो ये पेन है वो बनाएगा एंडोस्पर्म, करेक्ट। एंड एंटीपोडल डीजनरेट हो जाएंगे और मेरा फ्रूट बन जाएगा और मेरा सीड बन जाएगा। जो पहला हुआ उसको हम बोलेंगे सिनगेमी, फर्टिलाइजेशन जो हुआ। तो ये तो हो गया एंजियोस्पर्म, ये तो हो गया एंजियोस्पर्म। अब हम मूव करते हैं लाइफ साइकिल्स, कोई मिस नहीं करेगा, इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लाइफ साइकिल्स को कैसे ध्यान में रखोगे, बड़ा आसान है, बड़ा आसान है लाइफ साइकिल्स को ध्यान रखना। बस हम याद रखेंगे कि कहाँ पे मल्टी सेलुलर होता है, कहाँ पे यूनिसेलुलर होता है। आ जाओ लाइफ साइकिल्स फटाफट से करते हैं, चलो फटाफट से बच्चों, फटाफट से life cycles. Who is excited for life cycles? Life cycle से एक क्वेश्चन पक्का बन सकता है, ठीक है, लाइफ साइकिल से एक क्वेश्चन पक्का बन सकता है। आ जाओ चलो, in plants both haploid and diploid cells होते हैं, ठीक है जी। जिम्नो, अ, क्या आपका गैमेटोफाइट हो गया, आपका स्पोरोफाइट हो गया, हेप्लॉइड एंड डिप्लॉइड दोनों हो गए। <clears throat> The haploid plant produces gametes, किसकी बात कर रहे हैं, गैमेटोफाइट की बात कर रहे हैं। This plant represent gametophyte. चलो जी आ गया, ये हम पहले पढ़ चुके हैं, ये हम पहले पढ़ चुके हैं, ओके। अब क्या होगा, जो स्पोरोफाइट है, अब देखो बच्चों, वो जो मैंने आपको एक डायग्राम बना के दिया था ना, जहाँ पे स्पोरो, मैं फिर से बनाती हूँ, नहीं तो तुम जाओगे भूल। देखो स्पोरोफाइट था, है ना, इसने बनाया था स्पोर, इसने बनाया था गैमेटोफाइट, फटाफट करा रही हूँ, ठीक है। इसने बनाए थे गैमीट्स। अब तो सिर्फ यार दस पंद्रह मिनट की बात रह गई है। गैमीट्स का फ्यूजन हुआ, जाइगोट बना था, उसने फिर से स्पोरोफाइट बना दिया। अब हमें क्या याद रखना है, ये होता है डिप्लॉइड, ये भी होता है डिप्लॉइड, तो ये हो गया, ठीक है। ये सब होते हैं हेप्लॉइड। एक चीज याद रखो कि जो भी हेप्लॉइड पार्ट है that is a part of gametophytic generation. जो भी हेप्लॉइड है ना वो किसका पार्ट है, गैमेटोफिटिक जनरेशन का पार्ट है, एक बात याद रखोगे, ठीक है। तो यहां आ गया मेरा गैमेटोफिटिक जनरेशन, गैमेटोफिटिक जनरेशन, ये आ गया मेरा स्पोरोफिटिक जनरेशन, ओके। अब हो क्या रहा है, एक बार गैमेटोफिटिक जनरेशन आ रही है, दूसरी बार sporophytic, gametophytic sporophytic, gametophytic sporophytic, दोनों एक दूसरे के साथ ऑल्टरनेट कर रहे हैं। तो इसको मैं क्या बोलती हूँ, this is known as alternation of generation. इसी को बोलते हैं बच्चों ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, ठीक है, इसी को बोला जाता है ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, ठीक है। चलो done done done, okay okay. <laughs> Ma'am एक बजे तक भी लोगे क्लास तो भी चलेगा, नहीं एक बजे तक नहीं लेने वाली, दस मिनट में खत्म हो जाएगा। आ जाओ बच्चों, थोड़ा सा स्पीड पे और डिटेल में करोगे ना तो, तो थोड़ा टाइम तो लगता है, ठीक है, तो थोड़ा टाइम तो लगता है। आ जाइए, फॉलोइंग अब फर्टिलाइजेशन हो गया, ठीक है, जाइगोट बन गया, ये देखो जाइगोट बन गया। जाइगोट क्या बनाएगा? स्पोरोफाइट बनाएगा। Now we have to remember one thing कि मेरा गैमेटोफाइट मल्टी सेलुलर है या स्पोरोफाइट मल्टी सेलुलर। मैं तुम्हें ट्रिक बता रही हूँ कि कैसे लाइफ साइकिल बनते हैं। मेरा स्पोरोफाइट मल्टी सेलुलर है या गैमेटोफाइट मल्टी सेलुलर है। बच्चों जो चीज़ होती है मल्टी सेलुलर, ठीक है, जैसे गैमेटोफाइट अगर मल्टी सेलुलर है और वो होता है हेप्लॉइड, तो मैं हेप्लॉन्टिक बोल दूंगी लाइफ साइकिल को। अगर कहीं पे मेरा स्पोरोफाइट है मल्टी सेलुलर, तो स्पोरोफाइट होता है डिप्लॉइड, तो मैं लाइफ साइकिल को डिप्लॉन्टिक बोल दूंगी। जहां पर दोनों ही मल्टी सेलुलर है, मैं तो लाइफ साइकिल को क्या बोलूंगी? हैप्लोडिप्लॉन्टिक बोलूंगी, ठीक है, हैप्लोडिप्लॉन्टिक बोलूंगी। क्या ये समझ में आया? मुझे फटाफट से येस बोल दो, यस मैम समझ में आया, बोलो फटाफट से एक येस दे दो मुझे, यस मैम बोलो बोलो बोलो, यस यस बच्चों, यस बच्चों, हैप्लोडिप्लॉन्टिक। और ये कॉन्सेप्ट समझ में आया कि क्यों किस तरह से हमने बनाया हुआ है लाइफ साइकिल। अगर गैमेटोफाइट है आपका मल्टी सेलुलर तो हेप्लॉन्टिक हो जाएगा, स्पोरोफाइट है मल्टी सेलुलर तो डिप्लॉन्टिक हो जाएगा, दोनों मल्टी सेलुलर है तो हैप्लोडिप्लॉन्टिक, ठीक है, दोनों मल्टी सेलुलर तो हैप्लोडिप्लॉन्टिक। यस, ये बात याद रखेंगे, रखेंगे याद। ओके चलो आ जाओ, अब आगे आ जाओ। अब पढ़ते हैं हम हेप्लॉन्टिक, ठीक है, पहला आ रहा है हेप्लॉन्टिक। हेप्लॉन्टिक मतलब, हेप्लॉन्टिक मतलब मेरा गैमेटोफाइट होगा मल्टी सेलुलर, ठीक है। चलो आ जाओ। Sporophytic generation is represented by only one single cell, zygote. ये रहा मेरे पास जाइगोट बनता है, लेकिन वो मायोसिस कर देता है, वो कोई स्पोरोफाइट नहीं बना पाता। ये कहाँ होगा? एल्गे में होगा। ये याद रखना, एल्गे में क्या होगा? एल्गे में होगा जाइगोटिक मायोसिस बच्चों, जाइगोटिक मायोसिस होता है एल्गे में। क्यों? क्योंकि जाइगोट, देखो यहाँ पे जाइगोट डिवाइड कर रहा है, मायोसिस कर रहा है और स्पोर्स बना रहा है। ऐसा कहीं नहीं मिलता। This is an exception. Question तुम्हें पूछे जाएंगे कि भाई क्लेमाइडोमोनास में कहाँ पे मायोसिस होगा, तो तुम क्या आंसर दोगे? मेरा क्वेश्चन है मायोसिस इन क्लेमाइडोमोनास, तुम्हारा आंसर क्या होगा? तुम्हारा आंसर क्या होगा? फटाफट बताओ, फटाफट बताओ, कहाँ होगा बच्चों, कहां पर होगा क्लेमाइडोमोनास में meiosis? Chlamydomonas is an alga, zygote में होगा। समझ में आ गया? यस, जाइगोट में होगा। तो इसका आंसर क्या होगा? जाइगोट में होगा, याद रखना आंसर ये होगा। इसी तरह से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तुमसे, इसी तरह से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तुमसे।
डन, ठीक है। इस, इन चीजों को समझना है, लाइन पढ़ के क्वेश्चन नहीं होते। चलो आ जाओ। तो समझ में आया मेरा जो स्पोरोफाइट है ना वो किससे कौन रिप्रेजेंट कर रहा है स्पोरोफाइट? सिर्फ और सिर्फ जाइगोट, क्योंकि मेरा डिप्लॉइड सेल कौन सा है? सिर्फ और सिर्फ जाइगोट। मैंने क्या बोला था, जो डिप्लॉइड सेल होगा वही स्पोरोफिटिक जनरेशन को रिप्रेजेंट करेगा। इसको करो हाईलाइट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। कोई भी स्पोरोफाइट और यहाँ नहीं बनेगा। और मायोसिस कहाँ होगा? जाइगोट में होगा, जाइगोटिक मायोसिस होता है, ठीक है। हैप्लॉइड स्पोर बन गए, ठीक है जी, वो डिवाइड करेंगे और गैमेटोफाइट बना लेंगे और ऐसे ही तुम्हारा, तुम्हारा सिस्टम चलता रहेगा। मतलब जो गैमेटोफाइट है वो मेन होगा, स्पोरोफाइट बच्चों शॉर्ट लिव्ड होगा, ठीक है। इसी को हम बोलते हैं हेप्लॉन्टिक। जैसे कि कहाँ मिलेगा मुझे? Chlamydomonas, Spirogyra and most of the algae, ठीक है, most of the algae. Rathore मुझसे पूछ रहे हैं मैम यहाँ पे स्पोरोफाइट कैसे, गैमेटोफाइट कैसे होगा ma'am multicellular? Some gametophyte are unicellular, apart from them all the gametophyte are multicellular बच्चों, ठीक है। जो यूनिसेलुलर एल्गा है उसको छोड़ के बाकी सब आपके गैमेटोफाइट मल्टीसेलुलर होते हैं एल्गे में, ठीक है, बाकी सब होते हैं। यस डन, आ जाओ। अब आ जाते हैं बच्चों हैप्लोडिप्लॉन्टिक की बात करते हैं। कहाँ कहाँ पे मैंने तुम्हें बताया था कि जो आपका गैमेटोफाइट है और जो आपका स्पोरोफाइट है वो मल्टीसेलुलर है, कहाँ कहाँ पे बताया था, किधर बताया था बच्चों? अब मुझे एक क्वेश्चन का, एक और क्वेश्चन का आंसर मैं तुम्हें जाने नहीं दूँगी जब तक मेरे को तसल्ली नहीं हो जाती कि तुम्हें सब समझ में आ गया। सो गैमेटोफाइट, स्पोरोफाइट दोनों ही मल्टीसेलुलर कहाँ पे मिलते हैं बताओ, क्वेश्चन है, दोनों मल्टीसेलुलर कहाँ मिलते हैं बच्चों, फटाफट से बता दो। Very good Riya, Piyush, very good. No no Shruti, आपका आंसर गलत है। यस, टेरिडोफाइट और ब्रायोफाइट में मुझे दोनों मल्टीसेलुलर मिलते हैं। मेरे नोट्स देख लेना, ठीक है, और कल का लेक्चर देख लेना अगर किसी ने नहीं देखा तो गड़बड़ हो जाएगी। देखो अगर तुमने कल का लेक्चर ही नहीं देखा ठीक से तो फिर गड़बड़ होएगी। अब इसका मतलब है कि इनका लाइफ साइकिल क्या होगा, अब तो तुम्हें समझ में आ गया है। इसका मतलब है इनका लाइफ साइकिल क्या होगा, हैप्लोडिप्लॉन्टिक बच्चों। क्यों? Both phases are multicellular. Easy है, इजी है, क्योंकि बोथ फेजेस आर मल्टीसेलुलर, ठीक है। लेकिन, लेकिन एक, एक, एक डिफरेंस है, ब्रायोफाइट्स में क्या डोमिनेटिंग होता है बच्चों, ब्रायोफाइट्स में क्या डोमिनेटिंग होता है, गैमेटोफाइट या स्पोरोफाइट? मैं तो जाऊँगी नहीं, मैं तो तुम्हारा यहीं पे रिवाइज करा के जाऊँगी।
ठीक है, बोलो। दमक मैं पहले ही हैंड रिटन नोट्स कल ही दे चुकी हूँ, कल ही दे चुकी हूँ, बताओ, बोलो बोलो बोलो। ब्रायोफाइट्स में कौन सा फेज है जो डोमिनेटिंग होता है? तुम यहीं पे मेरे साथ ये ना रिवीजन करके जाओगे, मैं जाने नहीं दूंगी तुम्हें, जाने नहीं दूंगी, बिल्कुल जाने नहीं दूंगी। वेरी गुड, गैमेटोफाइट, ठीक है। और टेरिडोफाइट में उल्टा होता है बच्चों, टेरिडोफाइट में होता है उल्टा। सो डोमिनेंट इंडिपेंडेंट स्पोरो, uh, फोटोसिंथेटिक थैलॉइड और erect phase is represented by haploid gam-, gametophyte and it alternates with short-lived multicellular sporophyte which is totally or partially dependent on the gametophyte. All bryophyte represent this pattern. ये सारे लाइंस आपके किसके हैं? ब्रायोफाइट्स के, जो हम ब्रायोफाइट में पढ़ चुके हैं। इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। डिप्लॉइड स्पोरोफाइट इज डोमिनेटिंग, ठीक है, वैस्कुलर है, it alternates with multicellular independent short lived gametophyte, जिसको हम बोलेंगे haplodiplontic in case of pteridophytes. अब जो यहाँ पे कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, जैसे कि कुछ algae, Ectocarpus, Polysiphonia and kelp. Yes, Ectocarpus, Polysiphonia and kelp, ये मेरे वो एल्गे हैं जो होते हैं हैप्लोडिप्लॉन्टिक। और फ्यूकस एक ऐसा एल्गा है जो होता है डिप्लॉन्टिक। एक एक चीज पे क्वेश्चन पूछा जाएगा तुम्हें। लाइफ साइकिल इतने इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्या क्वेश्चन पूछ लेंगे, ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट में क्या कॉमन है, तुम बोलोगे हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल। फिर पूछेंगे उनके लाइफ साइकिल में क्या डिफरेंट है, तुम बोलोगे कि यहाँ पे जो गैमेटोफाइट है वो होता है dominating, whereas in pteridophyte the gametophyte is short lived but it is independent, dependent नहीं है, इट इज इंडिपेंडेंट। यस बच्चों, ठीक है, चलो आ जाओ। अब एक्सेप्शन पे भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तुम्हें पूछेंगे एक्टोकार्पस, पॉलीसिफोनिया और कैल्प्स में कौन सा लाइफ साइकिल होता है, तुम बोलोगे हैप्लोडिप्लॉन्टिक। तुम्हें पूछ लेंगे फ्यूकस में कौन सा होता है, तुम बोलोगे डिप्लॉन्टिक। यस बच्चों, चलो दिस इज द डायग्राम, ये देख लेना आप। अब आ जाओ तुम, अरे टेरिडोफाइट से तो हम कर चुके हैं। अच्छा ये रहा, बस अंत है, अब सिर्फ दो मिनट का है, हो गया, आ जाओ। On the other extreme other types, अब मैं बात करती हूँ जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म की। उसमें क्या होता है बच्चों, sporophyte is multicellular and gametophyte is highly reduced. याद है मैंने तुम्हें बताया था तीन या चार सेल होते हैं, या फिर अगर मैं फीमेल की बात करूँ तो सात सेल का ही था बस, ठीक है। एम्ब्रियो सैक जो बना था सिर्फ सात सेल ही तो थे उसमें, बहुत ज्यादा तो नहीं थे। तो the gametophyte is highly reduced, few celled, whereas the sporophyte is multicellular. एक जो पेड़ मुझे दिखता है मल्टी सेलुलर होता है ना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डिप्लॉन्टिक। यस बच्चों, यहाँ पे क्या हो जाएगा, डिप्लॉन्टिक। यस बच्चों, थोड़ा सा टाइम है बस, आ जाओ। On the other extreme is a type wherein the sporophyte is dominating. देखो मेरे सर में भी दर्द हो गया है, मैं सुबह से क्लास ले रही हूँ, ठीक है, तो तुम्हारे पास कोई एक्सक्यूज नहीं होना चाहिए। अगर मैं बैठ सकती हूँ तो तुम भी बैठ सकते हो। यस आ जाओ।
फोटोसिंथेटिक है, इंडिपेंडेंट है, ओके, और जो गैमेटोफाइट है इज फ्यूसेल्ड। ऐसा जो कंडीशन होता है उसको हम बोलते हैं diplontic. Alga is an exception, Fucus, ठीक है। और इसमें कौन एग्जाम्पल आता है? जिम्नोस्पर्म्स एंड एंजियोस्पर्म्स। तुम्हारा तुम्हारा चैप्टर हो गया है अब खत्म, ठीक है। ये इसका है डायग्राम, देख लेना। और होमवर्क क्या है? What is your homework? NCERT reading, ठीक है, प्रॉपरली जैसे मैंने आपको कराया है बहुत बढ़िया तरीके से, क्योंकि बच्चों हम 2:30 पे करने वाले हैं पी वाई क्यूज। सेशंस को शेयर कर दिया करो, ठीक है। यस बच्चों, सेशंस को शेयर कर दिया करो, लाइक कर दिया करो। और मुझे ना अब कमेंट्स में जो बच्चा बाद में रिकॉर्डेड देखेगा, ठीक है, मुझे बता देना कि मैंने तैयारी कर ली है, मैंने पढ़ लिया है, मुझे लिख के जाओ, मेरे को फिर कॉन्फिडेंस आता है कि हाँ तुम काम कर रहे हो। यस बच्चों, ठीक है। हाँ मैम 8 बजे से बैठी है, 8 बजे से। यस, मैं 8 बजे से क्लासेस ले रही हूँ, सुबह 8 बजे से। ओके यस, चलो बच्चों, ठीक है, तो मिलती हूँ 2:30 पे। और ये आपका कॉम्बैट भी आ रहा है, इसमें भी आप एनरोल करा लेना, 17 को आ रहा है, ठीक है, एनरोल करा लेना, कोड यूज़ कर लेना गार्गी, ठीक है। तुम्हें पता कोड तो तुम्हें पता ही है यार बच्चों, ये फ्री में होता है, तो प्लीज़ इसमें ज़रूर एनरोल करा लेना, आपको पता चलेगा आपका रैंक क्या है। प्लस में मेरे साथ आके पढ़ सकते हो, आइकॉनिक में भी कोड लगाओगे गार्गी, क्योंकि मेरा एक नया बैच आ रहा है। ये कुछ नए बैचेस है बच्चे जो हमारे चल रहे हैं, एंड आप डाउट भी पूछ सकते हो Unacademy पे, ठीक है। चलो भागो, ठीक है, भागो, and all the best. 2:30 बच्चों फोड़ना है, मचा देना है, ठीक है। मैं वेट कर रही हूँ कि तुम एकदम तोड़ा ताड़ी मचाओगे वहां पे। यस, चलो बाय बाय, टेक केयर। बता देना मुझे सेशन कैसा रहा, समझ में आई चीजें या नहीं आई, बता देना मुझे। यस, चलो बाय।